है, ये कहते हैं ना कि आपने एक चीज पढ़ी कि नहीं केमिस्ट्री में, सोल्यूशन का एक सैचुरेशन लेवल होता है, इसके बाद they will not dissolve anything.
Yes sir.
Not dissolve.
Yes sir.
This is also happen with us also. हम चाह के भी जैसे हर चीज को दुनिया में प्राप्त नहीं कर सकते। इसी के लिए तो प्रिंसिपल कहता है आपको डोंट बी ग्रीडी, आप जानो अपने सैचुरेशन लेवल को, तो इससे आपको मालूम चल जाता है।
Yes sir.
ठीक है, तो I think screen दिख रही है सबको मेरी? नहीं,
अभी नहीं दिख रही।
No sir.
अभी नहीं दिख रही है। रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो रखी है। हम्म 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 रिकॉर्डिंग स्टार्टेड। हम्म रिकॉर्डिंग स्टार्टेड है, सब कुछ हो रखा है। चलिए, यहाँ वाला हम लोगों ने क्वेश्चन कर दिया था, राइट? हमने क्या ढूंढ निकाल रहे हैं, अभी पढ़ रहे हैं, किसके बारे में पढ़ाई कर रहे हैं? वो पढ़ाई कर रहे हैं कि कोई फाइनाइट लेंथ का करंट कैरिंग वायर है तो किसी पॉइंट पी, कौन सा वो पॉइंट पी कैसा है, in the plane of this wire है कि नहीं, तो उस पी पे हम जो कि 10 मीटर डिस्टेंस दूर है किससे, वायर से, उस वायर से, तो उस पी पे मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा, मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ कितना होगा। तो उसका मैंने फॉर्मूला क्या बताया था आपको, बताइए। तो बी का आपको बताया था कि नहीं, this is equal to mu naught by four pi I by R,
Sine
small R लिखूंगा जो कि डिस्टेंस भी होता है, ए से भी रिप्रेजेंट किया जाता है। हाँ, sine phi one plus phi two,
phi one phi two sine phi.
हाँ ठीक है, ये बताया था। इस बेसिस पे हमने देखा था कि यहाँ पे 45 डिग्री आ रहा है, तो ये देखिए, और इसको मैं आपको आज मेथड एक बार यहाँ पे रिपीट कर रहा हूँ, क्योंकि आपसे मैं जो क्वेश्चन देना चाह रहा हूँ ना, मैं चाह रहा हूँ कि उम्मीद कर रहा हूँ कि आप उसको जरूर करिएगा, क्योंकि उसका लॉजिक मैं यहाँ समझा रहा हूँ। इस चीज का जो हर जगह काम करेगा उस वे में कैसे सोचे। तो अगर मान लेते ये फाइनाइट वायर है और ये पी पॉइंट है आपके पास, तो ये जो आपके पास है ये क्या है, आर है कि नहीं? आर आपके पास क्या है, 10। समझ में आया बेटा?
Yes sir.
Yes sir.
जो कि दूरी है इससे। और कैसे निकालते पी पॉइंट कितना दूर है इस वायर से, तो ये कहते हैं इस लाइन सेगमेंट का लेंथ, पी ओ कह लो, ठीक है, ओपी का लेंथ कितना है, ठीक है, ये होता है। अब देखिए फाइव वन जो निकाल रहे हैं, जो एंड और इस पॉइंट के बीच में जो लाइन बन रही है, ठीक है, और ये दूसरा एंड, क्योंकि ये फाइनाइट वायर है, फाइनाइट लेंथ का वायर है, इसके दो एंड होंगे, तो इन दोनों के एंड से और इस पॉइंट को जोड़ता हुआ एक लाइन लिया। अब ये जो लाइन है ये कहते हैं शॉर्टेस्ट डिस्टेंस लाइन, इससे, इसके रिस्पेक्ट में एक बार आप क्लॉकवाइज में जाओगे किसी एक एंड के लिए, तो दूसरे बार के लिए आप एंटी क्लॉकवाइज में जाओगे। और जैसे ही टकरा गया वो लाइन, वो आप उसके लिए वो थीटा हो जाएगा। ऐसा मैं क्यों बता रहा हूँ? सपोज़ कीजिए कि आपके पास वायर इस लेंथ का होता है तो यहाँ पे एंड पॉइंट आप इसको ऐसे ज्वाइन करते कि नहीं?
Yes sir.
तो आपने पहले के लिए बोला कि आप जा रहे हो कैसे ये ये जा रहे हो आप क्लॉकवाइज तो इसके लिए आप कैसे जाओगे? एंटी क्लॉकवाइज और चलते जाऊँगा इस लाइन से चलते जाऊँगा और जहाँ टकरा गया ये उसका फाइव टू बन जाएगा। ठीक है? ये बात सबको समझ में आ गया?
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है। और ये फॉर्मूला लगाया, सिंपल सी बात है, ये चीज़ आ गई सबकी आ गई थी डी तक, राइट है? और इसके बारे में हमने ये चीज़ के ऊपर डिस्कस किया था कि हमारे पास जैसे पहले आते थे क्वेश्चन इलेक्ट्रोस्टैटिक में, ठीक उसी प्रकार से हमारे पास क्या आएँगे इस बार?
Yes.
Equilateral.
Regular polygon के क्वेश्चंस आएँगे। रेगुलर पॉलीगॉन के इस बार क्या होंगे? वर्टिसेस पे हम चार्ज नहीं रखेंगे। इस बार करेंगे रेगुलर पॉलीगॉन के लेंथ के अलोंग हम वायर को रखेंगे और उससे करंट फ्लो कराएँगे। सच that कि करंट ऐसे फ्लो करेगा। एक डायरेक्शन में। ऐसा नहीं है कि ये इधर फ्लो कर रहा है तो ये इधर वाला फ्लो कर रहा है, ये ऐसे कुछ भी अपना दे दिया। उस केस में अलग होगा। इस केस में क्या होगा? करंट एक डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है, इस लूप के अंदर। ये क्लोज लूप टाइप का बन गया। ठीक है? तो इस Case में हम कैसे निकालते हैं?
Yes sir.
अगर हमारे पास जनरली सेंटर पे पूछेगा क्वेश्चन तो आप याद रखिएगा, पहली बात मैं
P vertices draw करते हैं।
हाँ यहाँ पे इस इस, इसके लिए आप देखोगे, देखो यहाँ पे सिंपल सी बात बोलोगे आप बी पी नेट आपको ढूंढना है। तो आप बोलोगे हाँ एक सेकेंड एक सेकेंड बेटा आ, कशिश बेटा आपका थोड़ा मैं म्यूट कर रहा हूँ क्योंकि आपका ना साउंड थोड़ा आता है तो वो चीजें दिक्कत आ रही है ठीक है। तो मैं क्या बोलूँगा कि भैया देखो आपके जैसे मैंने इलेक्ट्रिक फ़ील्ड में बोला था electric field intensity at any point अगर हमें निकालना रहे और एक से ज़्यादा सोर्स चार्ज होता है तो हम एक काम करते हैं that is the principle of superposition we will apply so same thing यहाँ पे कि हमारे पास हमने तो ट्रायंगल के लिए नहीं सीखा है हमने सीखा एक फाइनाइट लेंथ वायर के लिए स्ट्रेट वायर के लिए।
Yes sir.
तो क्या मैं इस तीन इस ट्रायंगल को उसमें कन्वर्ट कर सकता हूँ? आंसर आता है हाँ ठीक है। तो ये पॉइंट मानते हैं ए ये पॉइंट बी और ये पॉइंट सी क्या मैं ए बी के लिए मैं निकाल सकता हूँ इस पॉइंट पे, इस पी पे फ़ील्ड? तो आप बोलोगे हाँ सर, यहाँ के लिए निकाल सकते हो, ये रहा, ये होगा और ये होगा सर। आपने बोला था कि ये जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस आप ड्रॉ करते हो, इसको कहते हो आप आर कहते हो, स्मॉल are कहते हो, ठीक है। इससे आपको एक क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जाना है, ये क्लॉकवाइज में जा रहे हो आप, राइट, और एक एंटी क्लॉकवाइज में जाना है। एक एक लेंथ इस वाले जो इस पॉइंट को, एक एंड पॉइंट को इस वायर के, ए बी वायर के, इस ए बी वायर के एक एंड पॉइंट ए से और इस पी को ज्वाइन करेंगे। तो आप किसी को भी एक मान लेते कि आप इसके तरफ़, इस तरफ़ से एक बार क्लॉकवाइज चलोगे, एक बार एंटी क्लॉकवाइज चलोगे।
ठीक है, और दोनों टकराएँगे और वो angle phi one phi two कहलाएगा। ठीक है, समझ में आ गया सर। ये आर हो गया सर, इसमें कोई दिक्कत नहीं है।
सिर्फ फाइव वन फाइव टू वाला फिर से रिपीट करना।
फाइव वन ये बोल रहा हूँ बेटा कि अगर मान लेते कि इसको अगर मैं एक, एक जनरल केस में ऐसे देखता हूँ तो यहाँ पे मैं अगर देखूँ ऐसे तो ये कुछ ये होगा लाइन जो कि क्या रिप्रेजेंट करेगा, ये वाला पॉइंट ओ और पी। ओपी लाइन जो होता है, ओपी एक लाइन सेगमेंट है, उसका लेंथ क्या रिप्रेजेंट करेगा, स्मॉल are को। That is the distance between the wire and point P. ठीक है, क्योंकि आप अगर मैं बोलूं कि distance between these two point, तो आप तो बड़े अच्छे से एक लाइन खींच लेते हो। Distance between a line and a point मैं बोलूं तो आप बोलोगे कि सर बहुत सारे पॉसिबल है लाइन, ये लाइन भी पॉसिबल है, लाइन सेगमेंट ये भी पॉसिबल है, को वायर का एक ऐसा पॉइंट भी है। तो शॉर्टेस्ट वाले को, यानी जो कि सबसे कम होगा, that is always going to be a perpendicular distance. इसी को कहते हैं the distance between, distance between a wire and a point.
Okay sir.
ठीक है, तो यहाँ से इस, इस पहले लाइन को ड्रॉ करेंगे और इस लाइन को क्या करेंगे, एक, एक बार क्लॉकवाइज ले, ले जाएँगे, एक बार एंटी क्लॉकवाइज ले जाएँगे। ऑटोमेटिकली वो जिससे, जिस, जैसे ही इससे टकराएगा ये फाइव वन बन जाएगा और ये वाला जिससे जैसे ही टकराएगा दूसरे वाले के साथ वो फाइव टू बन जाएगा। ठीक है, और ये इस फॉर्मूला में डाल दें।
Okay sir.
ठीक है, तो यहाँ के लिए अगर हम देखते हैं तो यहाँ देखते हैं ये एंगल कितना होगा। ये देखो इसमें क्यों रेगुलर बोला था मैंने, रेगुलर पॉलीगॉन के लिए, क्योंकि यहाँ,
Yes sir.
Yes sir.
यहाँ पे आप जानते हो 60 डिग्री है तो ये 30 डिग्री
Yes sir.
जी।
और ये 30 डिग्री और ये 120 डिग्री होगा, तो ये 60 होगा और ये 90 डिग्री होगा।
Yes.
ठीक है, तो ये आपके पास आपके साइड लेंथ दे रखे होंगे, ए मान लेते हैं या कुछ मान लेते हैं इसको ए एल कुछ भी, तो ए बाई टू है, तो इसका ये ए बाई टू है तो ये आर मालूम चल सकता है कि नहीं, तो आप क्या बोलोगे आर क्या होगा, तो आप ऐसे बोल सकते हो आर, अ, आपका हो जाएगा, अ, this one tan theta, tan thirty कितना होता है,
Yes sir. One
One by root.
One upon root three.
three
अच्छा, और इसमें क्या होगा tan theta, tan thirty degree, तो R by A by two होगा कि नहीं, तो यहाँ पे वन बाई,
होगा। वन बाई रूट थ्री और टू आर अपॉन ए।
Upon A.
ठीक है, तो ये आपको आ जाएगा, ये आ गया आर आ गया, आ गया ना,
हाँ जी।
ये आपके पास आर आ गया, ये थीटा बताइए फाइव वन फाइव टू कितना आ रहा है? सिक्सटी सिक्सटी आ रहा है कि नहीं?
आ रहा है sir sixty sixty.
तो यहाँ फॉर्मूला में सीधे रख दे, कितना आना चाहिए? Mu naught by four pi. अब देखिए, इसके कारण ये देख रहे हैं, इसके कारण अभी मैग्नीट्यूड मैं दिखा रहा हूँ, ठीक है? आई कितना है तो आपके पास आई ऐसी आई दे रखा है, ये I value है, ठीक है। आई बाई आर आर कितना है आपके पास आया ए ऊपर चला जाएगा two root three और इंटू साइन ये आ जाएगा आपके पास फाइव वन और sine sixty twice the times of sine sixty ठीक है?
Yes sir. Sixty.
ये चीज आ गया, इसको कैंसिल आउट कीजिए, टू टू को फोर चला जाएगा, ये आ जाएगा आपके पास म्यू नॉट बाई पाई और आई बाई ए, उसके बाद क्या आ जा रहा है रूट थ्री और साइन सिक्सटी कितना होता है?
Sine sixty root three by two मतलब जब Square करेंगे तो थ्री बाय फोर आ जाएगा।
Under root three by two.
थ्री बाई फोर कैसे आएगा? Root three root three three होगा, फोर नहीं होगा, टू होगा।
सर टू का भी तो करेंगे।
साइन सिक्सटी है ना?
मैं तो साइन सिक्सटी स्क्वायर की बोल रही थी।
नहीं नहीं, स्क्वायर क्यों करना?
दो बार नहीं दिए हैं उसके।
नहीं नहीं, स्क्वायर कहाँ है? तो दो बार तो sine phi plus sine phi तो टू साइन फाई होगा ना, स्क्वायर थोड़ी होगा, टू साइन फाई होगा। तो टू इसी के लिए तो बाहर मैंने निकाला था ये वाला, क्यों बनाया था टू टाइम्स साइन फाई?
अच्छा आपने टू बाहर निकाले, ओके ठीक है।
हाँ ठीक है, सबको समझ में आ रहा है? तो ये तो टू वाला कैंसिल में चला गया था, तो हमारे पास root root three root three three बन गया बाई टू, और ये हो गया आई बाई ए, और ये हमारे पास आ गया मैग्नीट्यूड।
यस सर।
डायरेक्शन कैसे निकालेंगे? तो आप राइट हैंड थंब रूल में थंब के अलोंग क्या करोगे, करंट वायर को रखोगे, और डायरेक्शन कैसे रहेगा थंब के अलोंग, और ये चीज निकालोगे तो आपको फिंगर टिप्स कैसे निकल रहे हैं, बाहर निकलते हुए आ रहे हैं कि नहीं, बाहर आ रहे हैं कि नहीं, आपको ऐसे दिख रहे होंगे, ऐसे दिख रहे होंगे निकलते हुए पेपर से, आ रहे हैं कि नहीं? राइट हैंड थंब रूल लगाओ, आ रहे हैं कि नहीं?
Yes sir.
सबके हाथ हाथ देखो, आपने थंब को इधर रखा, थंब को इधर रखा तो फिंगर ऐसे आ रहे हैं ना, सबके फिंगर ऐसे निकल रहे हैं ना, यहाँ से लग रहा है कि निकल रहा है, आ रहे हैं ना, सबके आ रहे हैं कि नहीं?
आ रहे हैं।
तो यहाँ पे क्या होगा, निकलते हुए वाले को वो तीर निकलता है तो कैसा दिखता है आगे से, नोखीला।
Dot.
जी।
ठीक है, तो ये आ गया इसके कारण। सिमेट्री होती है इस कारण से, रेगुलर देने के पीछे सिमेट्री थी कारण। इसके कारण भी वही आएगा बीसी के कारण। देखिए इस बार रखिए वायर के अलोंग, आपने ये थंब के अलोंग वायर को रखे, जैसे करंट फ्लो हो रहा है वैसे आप ले जा रहे हो, देखो ऐसे ऐसे रख रहे हो ना, तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे आप पी पॉइंट पे जब निकाल रहे हो तो फिर से निकलता हुआ दिख रहा है मेरे को, तीर मुझे निकलता हुआ दिखेगा, क्योंकि ये देखिए यहाँ पे ये टिप्स कैसे हो रहे हैं, उस प्लेन के साथ आपको निकलते हुए दिख रहे हैं कि उस प्लेन में जाते हुए दिख रहे हैं, ऐसे दिख रहे हैं। तो आप बोलोगे पी पॉइंट पे कैसे दिखेंगे, निकलते हुए दिखेंगे कि नहीं आपकी तरफ?
दिखेंगे।
तो दिखेंगे, तो डॉट इसमें भी आएगा, तो इसमें एडिशन होते जाएगा, तीनों का डॉट डॉट आएगा, क्योंकि आपको यहाँ पे बी जो लिख रहे हो वो नेट है। किस कारण से? ये इसको माना है वन, इसको माना है टू, इसको माना है थ्री, तीन एलिमेंट माना है ए बी, बी सी और ए सी, तीन अलग अलग स्ट्रेट वायर है फाइनाइट लेंथ के। इस केस का फॉर्मूला जानते हो, पी पॉइंट पे निकाल रहे हो, तो सेम ये फॉर्मूला इसके लिए भी यूज करोगे बीसी के लिए, सेम आंसर आएगा। इसी के लिए मैंने बोला रेगुलर का सेम आंसर आता है और डायरेक्शन भी सेम आ रहा है, तो दो सारे डॉट वाले सारे सबका यही आएगा, तीसरे वाले का भी डॉट आएगा। तो इसको मैं टाइम्स थ्री कर दूं क्या,
यस सर कर दो।
तो क्या मेरे पास आ रहा है nine,
nine by two.
Nine by two, nine mu naught I two pi A आ रहा है मेरे पास। यहाँ पे आंसर क्या है, फोर पाई आ रहा है। अच्छा मैंने ए मान रखा है ना, ए यहाँ एल में दे रखा है, देखो तो A by two, A by two क्या है मेरा, ए क्या है मेरा, ए क्या है, एल बाई टू है कि नहीं, ए क्या है मेरा, एल बाई टू है कि नहीं, ए मेरा एल बाई टू है कि नहीं भैया।
Yes sir.
सर मेरे को समझ में नहीं आ रहा।
एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड सर, एक सेकेंड, एक सेकेंड, सॉरी सॉरी सॉरी, आपको एल के टर्म्स में देखा, एल मतलब समझो ये वाला, ये पूरा लेंथ एल है, पूरा लेंथ एल है, हमने ए बाई टू रखा है, पूरा लेंथ एल है, तो ये लेंथ क्या होगा, एल बाई टू होगा कि नहीं,
यस सर होगा।
तो एल बाई टू, अच्छा हाँ एल बाई टू तो आएगा, तो उसको ए की जगह रिप्लेस करना है इसमें, नहीं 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 रुको रुको रुको, किसी बीच में मिस्टेक किया क्या कोई फॉर्मूला में रखते समय, टू या फोर, आंसर तो डी आएगा पक्के से, देखते हैं आंसर डी आ रहा है कि नहीं, नहीं सी आ रहा है, अरे यार सही तो है मेरा, देखो यही नंबर का गेम का खेला, गेम का खेला, क्या है मेरा आंसर ये है, अभी देखो 18 है और ये ये है, मेरा तीन डॉट आ रहा है, यही तो आंसर आ रहा है, यही मैं देखो ये नाइन बाई टू ही तो है।
है ना यही आंसर?
यस सर।
तो यहाँ पे ये चीज देखिएगा, ये सब चीजें कभी कभी यही घुमाता है, यही करता है मैग्नेटिज्म में। तो आंसर सही आते हुए देखिए कि थोड़ा देख के वैसे नहीं सोचिएगा कि यहाँ by four nine by four type का ऐसा कुछ आना चाहिए, तो नाइन है ऊपर फोर है, थोड़ा ये चीज देख लीजिएगा, ठीक है। तो आंसर हमारा ये आ गया था, ठीक है।
अगर इसमें ना जैसे आपने बोला कि ना थ्री डॉट आए मतलब एक ही डायरेक्शन में आए, अगर वैसा नहीं हुआ था तो सभी का अलग अलग निकालते हैं।
हम्म, हाँ, ये वाला क्वेश्चन भी हम करें। एक क्वेश्चन हमारे पास आएगा जो कि ऐसे वायर होगा, ऐसे वाला केसेस में होगा। इसमें देखिएगा करंट ऐसे बह रहा जरूर है इस लूप में, तो इस करंट इधर वाले सेक्टर के लिए आपके पास आएगा डाउनवर्ड के लिए, डाउनवर्ड आएगा। आपको उस समय मैं पढ़ाऊँगा सर्कुलर वायर के, यहाँ पे आएगा इस पॉइंट पे डाउनवर्ड आएगा, और इस वाले लूप के लिए, इस वाले लूप के लिए आपको ऊपर आएगा। इसके लिए देखिए डाउनवर्ड आ रहा है और इसके लिए देखिए ऊपर आ रहा है। तो एक केस हो सकता है, लेकिन जब रेगुलर पॉलीगॉन में मैंने आपको बोला है ना, वो हमेशा यही होगा, क्योंकि ये अगर पॉइंट ना इस लूप के बीच में होती ना तब कोई अलग बात होती, ये लूप के बाहर पड़ती। तो ये चीज हम लोग देख के समझ जाते हैं, लेकिन आपको मैं नहीं बोलूँगा ये सब सोचने के लिए, आप सबके लिए लगा लीजिएगा तो आंसर आ ही जाएगा। इसमें लगाने में कितना देर लगेगा बताइए?
ओके सर। नहीं लगेगा ज्यादा टाइम।
नहीं लगेगा, ठीक है। तो ये चीजें हो जाती है और यही चीजें आ, आगे यही सब क्वेश्चन है, सिंपल है, बट आपको क्या करते रहना है, सारा कुछ बना के लिखना है, ठीक है।
यस सर।
और ये चीजें देखते रहना कि एल है कौन सा ए है, ठीक है। हालाँकि जब आपके पास नीट में पेपर आता है तो एक्सप्लिसिटली डिफाइन कर देता है कि ए लेंथ है, ठीक है, वहाँ दे देगा ए लेंथ है। फिर उसके बाद आपके पास ये डिफाइन कर देगा I current है। ऐसे क्वेश्चन तो हालाँकि आते नहीं, I is equal to one ampere दिया रहेगा, L is equal to one metre दिया रहेगा, ऐसे क्वेश्चन। लेकिन मैंने आपको इन जेनरिक वाले करवा दिए, I current मान के, एल लेंथ मान के। तो अब इन चीजों को आप जब देखोगे तो ये सेम चीज स्क्वायर वाला भी फॉलो होगा। इस समय क्या होगा आपके पास, आपको फिर इसके लिए एक के लिए बनाओगे
अब इसमें चार बनेंगे।
और इस बार चार बनेंगे, और यहाँ पे ये जो एंगल आएँगे वो कितने आएँगे, क्योंकि ये 90 होता है तो भैया ये देखो सारे ये कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल हैं, ये वाले ट्रायंगल, ये वाले ट्रायंगल, ये वाले ट्रायंगल और ये वाले ट्रायंगल, चार कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल में बट जाता है। तो ये वाला जो एंगल आप कैसे निकालोगे बताओ, कैसे निकालोगे? ये आपको मालूम है कि ये हमेशा बाइसेक्टर की तरह काम कर रहा है, तो ये 90 डिग्री टोटल होता है, तो ये 45, ये 45, तो ये 45 रखेगा, और ये साइड लेंथ दिया हुआ रहेगा समथिंग,
फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव ही रहेगा।
ठीक है, फिर टैन थीटा यहाँ लिख लेना, ये आर निकाल लेना।
ओके सर ओके सर कर लेंगे हम इसको।
ठीक है, और यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी वही आएगा, डायरेक्शन करंट का निकालो, देखो सब निकालो। अगर ऐसे जा रहा है तो करंट यहाँ पे बाहर निकल रहा है। देखो ये बी का, देखो आपको मैंने बताया था magnetic straight line, straight straight wire के केस में कैसे निकालते, कोई भी पॉइंट पी हो जो कि इस प्लेन में हो, प्लेन ऑफ वायर में हो, तो कैसे निकालते हैं मेरे बच्चे लोग। तो ऐसा मैंने बोला था कि थंब के अलोंग आप क्या करोगे, करंट करोगे। थंब का जो टिप है ना, वो टिप किस तरफ रखोगे, जहाँ करंट का डायरेक्शन है। तो ये टिप देखो कहाँ रखे, इधर रखे। अगर ये करंट नीचे फ्लो होता है तो थंब का डायरेक्शन किधर रखते, डाउनवर्ड रखते, ठीक है।
डाउनवर्ड
और डाउनवर्ड रखते तो यहाँ पे फिर, और फिर मैं बोलता कि इस हाथ को घूमो और समझो कि इस लाइन से तुम गुजर रहे हो, ये थंब इससे गुजर रहा है, और थंब का प्लेन ये ऐसा प्लेन होगा। ये थंब का कौन सा प्लेन है, ये देखो, ये वाला, ये वाला। अब ये देखो थंब है यहाँ पे, और ये ये वायर का प्लेन ये वाला है, ये वायर का प्लेन है। इस प्लेन में मैं बोल रहा हूँ, इस पॉइंट पे निकाल रहा हूँ, तो देखो ऐसे घुमाओगे तो ऐसे आ रहा है कि नहीं, टिप्स, ये आपके टिप्स ऐसे आ रहे हैं ना।
और
तो यहाँ पे ऐसा क्या हो रहा है, टिप्स मुझे इधर कैसे दिखेंगे, निकलते हुए दिखेंगे कि नहीं ऐसे, तो वो कैसे होते, डॉट होते हैं।
Yes sir. Yes sir.
समझ गए? तीर आपको ऐसे चलता हुआ दिख रहा है तो ऐसा लगेगा तीर आप नुकीले आपको आ रहा है, ऐसे आ रहा है, आपकी तरफ आ रहा है, तो कैसे दिखेंगे आप देखोगे
Yes sir.
Sure.
तो डॉट की तरफ। समझ में आ गया?
और यूट्यूब नहीं डाउनलोड किया।
Yes sir.
Yes sir.
और ये चारों के कारण, सबके कारण लिख देंगे क्यों?
फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे एंड में।
हाँ, हालाँकि मैं ने क्या बोला, फोर से मल्टीप्लाई करते समय देख लेने का, मैं जानता हूँ कि इस पॉइंट पी है, ये पॉइंट इंटरनल पॉइंट है, हमेशा सेंटर पे पूछा जाएगा, रेगुलर पॉलीगॉन में कभी हेक्सागोन भी बना के दे दिया जाएगा आपके पास।
ओके
सेम काम करना है भैया, ये बोलना है कि हर साइड वायर जो है ये एक अपना फील्ड प्रोड्यूस कर रहा होगा, इसके कारण मैं निकालना जानता हूँ, और ये जानता हूँ रेगुलर पॉलीगॉन है तो सब आइडेंटिकल ट्रायंगल्स में बदलते हैं, तो ये वाला जो कंट्रीब्यूट दे रहा है वो यही वाला भी कंट्रीब्यूट देते जाएगा, सेम सब कंट्रीब्यूशन सेम डायरेक्शन में बनाते जाएँगे। जो सेम मैग्नीट्यूड का भी बी इस पॉइंट पे प्रोड्यूस कर रहा है, डायरेक्शन भी सेम रख रहा है, तो चारों सबका सेम है, तो सबका वेक्टर एडिशन है, तो वो वेक्टर एडिशन समझ रहे हो, B one plus B two plus B three सबका वेक्टर एडिशन है, स्केलर एडिशन नहीं है, लेकिन इसमें डायरेक्शन सबका सेम आ जाता है, तो इसी के लिए B one plus B two plus B three की तरह दिखता है। समझ गए?
यस सर
किसी को कोई दिक्कत परेशानी?
No sir.
ठीक है, तो ये क्वेश्चन कर लीजिएगा, ठीक है।
देखिए सेम तरीका है, यही वाला फिर यहाँ करना है, 45 डिग्री आएगा, ए इसका आ जाएगा। इस बार ए बाई टू, अब देखिए यहाँ 45 45 है तो आपने ये लोगे ए बाई टू, तो ये भी हो जाएगा A by two.
Yes sir.
Tan theta लगाने की भी जरूरत नहीं, लगाना चाहते हो आपकी श्रद्धा, वो भी वहां से वही निकाल के देगा, आपको मन करेगा तो ए इसको बोल देना लेंथ समथिंग, तो length is equal to length, हाँ लेंथ बाई लेंथ बाई ये चीज by A by two is equal to tan theta. Tan forty five कितना होता है, टेन फोर्टी फाइव
वन.
तो वन होता है, तो ठीक है L is equal to A by two, तो वही तो आ रहा है ए बाई टू। ए ये लेंथ है पूरा, ये लेंथ ये इसको बता रहा है ए, ठीक है, ए पूरा ये बता रहा है, इसको बता रहा है, ठीक है, एल बाई टू ये है, ठीक है, कैसे भी आप निकाल लीजिए, समझ में आ रहा है ना।
आ रहा है सर, आ रहा है।
और ये चीज आप निकाल के फॉर्मूला रख दीजिएगा यहाँ पे, ये जो होता है ए बाई टू इसका हो गया स्मॉल are और साइन वाला एंगल आगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है सर, आप बहुत अच्छा पढ़ा रहे हो सर, और मैं हम लोग समझ भी गए हैं सर। अब क्वेश्चंस कुछ तो टेढ़े मेढ़े करोगे सर, क्योंकि आप तो हो सर टीचर, तंग करना आपका स्वभाव है, और बच्चों की खुशी देखने में आपको अच्छी नहीं लगती है। दो मिनट एक फॉर्मूला क्या समझा, उस पर तंग करने आ जाते हो। ठीक है, अब देखो एक और चीज बताओ, अगर मैं फाइव वन के बारे में बोलूं 90 डिग्री है और five to ninety degree, imagine करो कैसा वायर होगा इस पॉइंट से,
वो एंटी पैरेलल।
एंटी पैरेलल नहीं, देखो ये फाइव वन क्या होता है, angle between this line and this point and जो एंड को जोड़ने वाला लाइन, तो अब इन दोनों के बीच में एंगल 90 दिखे तो ऐसा होना चाहिए भैया, होना चाहिए कि नहीं, इन दोनों के बीच में 90 डिग्री, यही तो फाइव वन होता है।
यस सर।
तो यानी इसका ये वाला होता क्या लाइन, इस पॉइंट को और एंड पॉइंट को जोड़ने वाला, तो ये पॉइंट एंड पॉइंट को जोड़ रहा है, इसके पैरेलल हो रहा है, यानी दो पैरेलल लाइंस कहाँ जाके मिलते हैं, इन्फिनाइट पे जाके मिलते हैं।
जी।
ऐसा कभी सुना था क्या? ऐसा सुना
हाँ, मैथ मैथ्स में।
है ना मैथ्स में ना, सुना दिया था सर ने कैसे कि दो पैरेलल लाइंस इन्फिनाइट पे जाके मिलते हैं।
यस सर, उसका मतलब यही था, मिलती नहीं कभी।
हाँ, तो रियल वर्ल्ड में नहीं मिलती,
इमेजिनरी में मिल जाएगी।
इमेजिनरी वर्ल्ड नहीं उसको कहते हैं। बेटा आजकल बहुत वर्ल्ड आ गए, हाइपोथेटिकल वर्ल्ड अलग फील कराएगी, वर्चुअल वर्ल्ड अलग फील कराती है,
नहीं नहीं, वो वाले नहीं।
है ना। वो चीजें अभी मैथ्स में आप जैसे जाओगे पकड़ बनाओगे तब आप वर्ड भी सोच के बोलोगे। एब्स्ट्रैक्ट वर्ल्ड भी होती है,
ओके सर.
फिक्शनल वर्ल्ड भी होती है, बहुत सारे अलग अलग टर्म्स आते हैं, और सब लोग ऐसे एकदम सिनोनिम्स होना मतलब सेम चीजें नहीं होती हमेशा। सिनोनिम्स मतलब they are equivalent not identical.
ठीक है, तो ये दोनों पैरेलल हो गए, तो यानी तब 90 डिग्री बनेगा, यानी इनके एंड्स, इसके एंड कहाँ पे होंगे, इंफिनिटी पे होंगे कि नहीं। तो क्या ये एक इन्फिनाइटली लॉन्ग वायर के बारे में मैं बात कर रहा हूँ कि नहीं, उसके कारण इस पी पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड आए कितनी आएगी। तो मैं अगर निकालने जाऊँ तो साइन फाइव वन कितना हो जाएगा, वन होगा, और ये वन तो टू हो जाएगा, तो म्यू नॉट पाई जो टू यहाँ से आएगा वो इसको कैंसिल आउट कर देगा, two pi I by A जो होगा, या आर लिखिए, जो भी लिखिएगा आप, मैं आर रिप्रेजेंट जनरली करता हूं। तो ये क्या होगा, बी एट दिस पॉइंट होगा कि नहीं, due to infinite long wire. अरे हाँ या ना बोलो,
Yes sir.
ठीक है। अब यहाँ से सबको ये बात समझ में आया, डायरेक्शन कैसे निकालोगे,
Right hand thumb rule.
इसमें किससे आ रहा है बताओ,
सर ये जा कहाँ कर रहा है करंट?
करंट अभी किसमें वायर है, करंट फ्लो हो रहा है। और आप पूछोगे कि ऐसा कैसे होता है सर, इन्फिनाइट कैसे चला जाता है, तो मैं बोलता हूं इसका अर्थ होता है कि ये जो लेंथ ऑफ दिस वायर है ये much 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 greater than the separation between them होता है, तब इस केस को कहते हैं इन्फिनाइट वायर की तरह ये बिहेव कर रहा है। अगर मैंने बोला एक वायर के सबसे क्लोज आप चले जाओ, यहाँ जाके देखो, तो आपको लगेगा कि नहीं कि ये पूरी तरह से फैला हुआ है।
Yes sir.
तो इस केस में वो इन्फिनाइट वायर की तरह बिहेव करता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं बोलूं कि इन्फिनाइट या लॉन्ग वायर, जैसे मैं बोलूं लॉन्ग वायर के कारण एक पॉइंट पी पे जो फील्ड बनेगी magnetic field due to current carrying this long wire, that is going to mu naught by two pi I by R. समझ में आ गया?
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है। अब ये देखो यही वाली चीजों को बताते जा रहे हैं, फाइव वन कब हो जाएगा और ये आंसर आ जाएगा, ठीक है, कोई बात नहीं। अब मैं बोलता हूं सेमी इन्फिनाइट वायर। ये क्या होता है सर सेमी इन्फिनाइट वायर? अगर पी पॉइंट है और ये और इसके एंड पॉइंट, इसके लाइन यानी ये लाइन को मैं यहाँ पे 90 डिग्री बताता हूं। देखो मैं इस लाइन के साथ, मैंने क्या बोला था, इस पॉइंट पी से आपको एक लाइन ड्रॉ करनी है इसके, ठीक है, इसके एक लाइन ड्रॉ करनी है इस वायर के। वायर अगर शॉर्ट हो कैसा भी हो, आप लाइन ऐसे ड्रॉ कर दो, डॉट डॉट बना लो इसको, डैश लाइन से बना दो, जो कि आगे आने वाला क्वेश्चन है कि पी एक ऐसा पॉइंट है और वायर इन्फिनाइट वायर ऐसा हो, यहाँ तक अपना फैला हुआ पूरा गया हुआ।
इस केस में सर को बोलोगे कि सर यहाँ पे तो वायर अगर परपेंडिकुलर इसके बीच में अगर देखना है तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस को ही आप डिस्टेंस बोलते हो ना सर, तो ये तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस यहाँ पड़ रहा है इस वायर के, इस लाइन के लिए, इस पी और इसके बीच में, यहाँ तक तो वायर है भी नहीं, यहाँ तक तो वायर है भी नहीं, तो कैसे करेंगे? ठीक है, तो सेमी इन्फिनाइट में क्या होता है, ये पॉइंट जो होता है यहाँ ऐसा जगह आ जाता है कि ये इनके बीच के डिस्टेंस को भी यही लाइन रिप्रेजेंट कर रहा है, साथ में इस पॉइंट और इसके एंड से बनता हुआ लाइन, यानी याद करो ये वाला लाइन, ये वाली लाइन, वो भी यही बन जा रहा है। ठीक है, यानी इन दोनों के बीच में एंगल कितना होगा, इस डॉटेड लाइन और ये दोनों एक साथ ओवरलैप कर जा रहे हैं। पी पॉइंट से इसके एक एंड को मैंने मैच किया, ठीक है, ये मैच हो गया। इस पॉइंट को मैंने बोला था P and end point line. फिर मैंने पी और एक वायर के एक ऐसे पॉइंट को मैंने टच किया, ये पी है पॉइंट मान लेते हैं यहाँ पे अभी के लिए। अभी पी कौन से पे आ गए, इस पी पे आ गए। इस पी से पहले मैंने एक एंड को एक लाइन बनाया, लाइन सेगमेंट, इस पी पॉइंट से और इस एंड सेगमेंट से, ठीक है, एक लाइन ड्रॉ। दूसरा लाइन मैंने क्या बोला था कि एक लाइन ये वाला बन गया, एक एंड पॉइंट वन और पी। दूसरा लाइन बोला था इस वायर और इस पॉइंट के पी को बीच में डिस्टेंस बताने वाला, ये वाला लाइन जो 90 डिग्री पे है, ये लाइन सेगमेंट, ये ओ ओपी, यानी ओपी भी और पीई वन भी दोनों एक साथ कोइंसाइड कर रहे हैं कि नहीं, इस पॉइंट के लिए, इस पॉइंट के लिए देखो बेटा, इस पॉइंट के लिए, क्योंकि ये डॉट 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 वाला लाइन 90 डिग्री भी बना रहा है, ये डॉट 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 वाला लाइन इसके साथ 90 डिग्री भी बना रहा है, और दूसरा ये एंड पॉइंट को भी ज्वाइन कर रहा है। तो इस केस में इन दोनों का एंगल कितना हो गया इन दोनों के बीच में, जब दोनों कोइंसाइड कर गए तो? समझ में आया कि नहीं समझ में आया? फिर से समझाऊं,
सर रिपीट।
रिपीट कर दो सर।
ठीक है, रिपीट करो। मैंने आपको यहाँ पे एक फाइनाइट लेंथ का वायर बोला था, मैंने बोला इस पॉइंट पी पे निकालना है ना, तो आप कैसे तीन लाइन सेगमेंट ड्रॉ करते हो? पहला लाइन सेगमेंट कैसे ड्रॉ करते हो? इसके एंड पॉइंट को लेते हो। दूसरा लाइन सेगमेंट दूसरे एंड पॉइंट को लेते हो, और इस वायर और पी के बीच में डिस्टेंस नापने के लिए आप एक ऐसा लाइन लेते हो जो कि इस वायर से परपेंडिकुलर हो और पी से पास करता हो, जो कि इससे परपेंडिकुलर हो और पी से पास करता हो। अब देखो ये ई वाला, ई वन वाला लाइन अगर यहाँ पे धीरे धीरे मूव करते हुए यहाँ आ जाए, इस पॉइंट पे आ जाए, तो अब बताओ ये केस बनेगा कि नहीं, ये वाला।
ये वाला केस बनेगा कि क्योंकि P से आपने E1 भी यही हो गया लाइन, यानी E1 P भी वही लाइन हो गया, और ये परपेंडिकुलर वाला भी लाइन वही हो गया, यानी OP भी वही लाइन हो गया, वही लाइन है कि नहीं है?
Yes sir.
तो यानी इन दोनों के बीच में एंगल को फाइव वन बोलता था, ये क्या हो गया इस पर? फाइव वन क्या हो गया? दोनों एक साथ अगर ओवरलैप हो गया तो बताओ।
Five one plus five two
अरे भैया ये देखो, ये एक मेरी उंगली और ये वाली उंगली पहले ऐसे एंगल बना रही थी, अब दोनों एक साथ धीरे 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 देखो एंड पॉइंट ऐसे मूव कर रही है नीचे की, धीरे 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 ऐसे आ रही है। अब दोनों एक साथ मिल गई, एक साथ ओवरलैप हो गई। इन दोनों के बीच में एंगल कितना?
ninety degree.
Zero.
ये 90 डिग्री है, ये 90 डिग्री है, दोनों के बीच में एंगल जीरो।
Sir मुझे दे- सर मैं पता नहीं लग रहा आप बोल क्या रहे हो, मैं एकदम से फिर से बताओ।
अच्छा मैं बोल रहा हूं कि दो लाइन है, दो लाइन के बीच में एंगल कैसे देखते हैं? तो लाइन ये एक और ये एक दूसरा लाइन, ठीक है, इन दोनों के बीच में एंगल कैसे, तो ये देखते हैं, होता है ना।
ओके। हाँ जी।
अब मैं बोल रहा हूं धीरे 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 इसके साथ ओवरलैप हो गया, अब इन दोनों के बीच में एंगल कितना?
जीरो।
जीरो।
तो फाइव वन कितना होगा?
Zero.
Zero.
अब इतने देर से बता रहा हूं।
सर आपने तो पता है, मैं सच में बता रही हूँ, आपने फिंगर उस तरीके से बनाई थी ना कि वो नाइन्टी ही लग रहा था पूरा पूरा।
अच्छा कोई बात नहीं, मेरी गलती है, ठीक है, चलो समझ गए ना, अल्टीमेटली समझ गए ना। तो फाइव वन जीरो हो। अब देखो दूसरा पॉइंट अगर इन्फिनाइट की ओर चला गया तो क्या बताओ दूसरा ये एंगल कितना होगा? फाइव टू कितना होगा?
ये भी नाइन्टी होगा।
ये 90 होगा। तो सेमी इन्फिनाइट के लिए ऐसे पॉइंट के लिए कितना वैल्यू होगा?
नाइन्टी।
म्यू नॉट, हाँ हाँ पूरा आएगा, पूरा लिखेंगे। I by A sine phi one, phi one आ गया जीरो, हाँ नाइन्टी साइन नाइन्टी यानी वन, तो ये आ जाएगा इसके कारण, ठीक है।
Mu naught. Yes ninety.
यहाँ पे sine phi one, phi one zero, phi one zero है तो साइन जीरो जीरो और फाइव टू नाइन्टी, तो इस कारण से साइन नाइन्टी वन होता है।
सर पा, सर बस एक बात बता दो ना, फाइव टू एंगल कहाँ पे है?
देखो तो यहाँ पे फाइव वन एंगल ये होता था और ये फाइव टू होता था, तो फाइव टू कैसे निकालते थे? यही लाइन जो जो आपको ओपी वाला लाइन है उसको आप घुमाना स्टार्ट करते थे दूसरे डायरेक्शन में, और जैसे ही ये वाला लाइन पे आप कोइंसाइड कर जाते थे पीई टू लाइन पे, तो रुक जाते थे और उसको कहते थे फाइव टू एंगल, हमने रिवॉल्व कर लिया, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो आपने इसको ओपी लाइन को, ओपी लाइन को क्या करोगे, इसके धीरे धीरे ऐसे घुमाते जाओगे, ऐसे घुमाते जाओगे, घुमाते जाओगे, इसको घुमाते जाओगे, और ये क्योंकि इसका एंड कहाँ पे है, इन्फिनाइट पे, तो ये इस, ये लाइन जो P और E2 line जो एक्चुअली बनाने जा रहा है, इसको इन्फिनाइट पे काटने जा रहा है, तो एक्चुअली में कैसे हो गया, इन दोनों के पैरेलल हो गया, ये तो पैरेलल लाइन हो गई है, इसके पैरेलल ये हो गया।
Yes sir. Yes sir.
तो ये जब पैरेलल हो गया तो ये वाला लाइन ओपी लाइन कितने यहाँ पे 90 डिग्री रोटेट होगा तो रुक जाएगा। तो ये फाइव टू नाइनटी हो गया। समझ में आ गया?
हाँ जी आ गया।
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, तो ये 90 आ गया। तो इसको सॉल्व करते देखो, ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये देखो, चला गया 90 बन गया फाइव टू फाइव वन नाइन। ठीक है, समझ में आ गया?
Yes sir. Yes sir.
अब आ गया तो ये वाला क्वेश्चन करोगे क्या? अरे सर बहुत तकलीफ देते रहते हो आप।
Sir.
<clears throat> देखो यहाँ पे अब मैंने आपको क्वेश्चंस में एक अच्छा क्वेश्चन, ठीक है, इसको मैं आपको पहले समझाता हूँ कि क्या करना है, कैसे करना है। पी पॉइंट पे निकालना है ना, और ये कैसा है, पहले वायर को पढ़िए, सेमी इन्फिनाइट वायर, यानी इधर की ओर, हाँ तो अपना चला गया। अब दिक्कत क्या हुई है कि सेमी इन्फिनाइट वायर के कारण हम ऐसे वाले पॉइंट्स के बारे में पढ़े। अरे यार ये किसी ने देखा तो नहीं आंसर, नहीं मैंने देख लिया। <clears throat> ठीक है, हमने ऐसे वाले पॉइंट्स के बारे में पढ़े, ऐसे जहां पे भी पॉइंट्स होते थे जो कि इसके परपेंडिकुलर यहाँ पे इस एंड पे इस वाले पॉइंट पे लाई करते थे, उसके कारण हमने पढ़े। इन कहीं पे भी पॉइंट निकाल लो, यहाँ पे पूछो हम बता देंगे। इस पॉइंट पे निकालना है तो हम क्या बोलेंगे, B is equal to mu naught by two pi I by R.
four Pi
अच्छा four pi, four pi I by R,
Four pi on A.
हाँ वही ए आर ये हो जाएगा। इस पॉइंट का यहाँ जितना सेपरेशन होगा ये वाला, इसको आर कहें। ठीक है, इस पॉइंट पे कहीं पे भी ये पॉइंट ऐसा हो, लेकिन ऐसा पॉइंट, ऐसे पॉइंट के लिए कैसे निकालें? तो इसके लिए दो तरीके, दोनों तरीके काम आ सकते हैं। पहली बात, पहला तरीका, आप बनाओ वैसे ही ट्रायंगल बनाओ, कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं। आपको परपेंडिकुलर लाइन चाहिए ना, यहाँ पे सफिशिएंटली नहीं है, ये यहाँ बनेगा, बनेगा कि नहीं? ये क्या होगा, ये अगर 45 है, देखो यहाँ पे एक और चीज, यहां से देखना, ये इस वायर और ये लाइन एक एक्स एक्सिस मान लेते, कोई एक्सिस ऐसा है, उसके बीच में एंगल 45 दे रखा है, राइट।
बनेगा। ओके सर।
आपको इन दोनों के बीच में निकालना तो कैसे करेंगे? तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे ऐसे स्टार्ट करते, ये 45 हो गया, तो यहाँ पे अगर मैं यहाँ बनाता हूँ, यहाँ बनाता हूं तो ये भी 45 डिग्री होगा कि,
यस होगा।
जो कि इसके पैरेलल मैंने लाइन बस ड्रॉ कर दिया, इसके पैरेलल, ठीक है। तो ये 45, तो ये 90 होगा, ये तो 90 है, तो 90 डिग्री है, ठीक है। ये वाला length OP length, OP length तो हमेशा 90 होता है, तो ये 45, तो ये भी 45।
ठीक है? और यहाँ पे आपके बीच में डिस्टेंस दे रखा है ये डी और ये 45 तो ये भी 45 होगा कि नहीं?
Yes sir.
और यहाँ से आप देख सकते हो डी का डिस्टेंस यहाँ से ये वाला ओपी लेंथ आपके पास आ जाएगा। तो आप बोलोगे ओपी लेंथ एक्चुअली में क्या है? OP by D OP by D क्या हो जाएगा यहाँ पे? आप बताओ OP by D sine 45 होगा कि नहीं? इस ट्रायंगल में देख के बताओ। ए ओ पी ट्रायंगल में। ये थीटा है, इस थीटा के सामने वाला परपेंडिकुलर और ये रहा Hypotenuse तो perpendicular by hypotenuse is equal to sine four four तो sine forty five sine forty five कितना होता है?
Yes sir. Sine theta. One by root two.
One by root two.
आपके पास ओपी आ गया कि नहीं? तो ये आपके पास आर आ गया। ठीक है, अब एंगल देखना है। सिंपल सी बात है, अब एंगल देखना है। तो एंगल देखने के लिए कैसा होगा आपके पास? एंगल देखना है तो एक एंड से इसको मिलाया, दूसरे एंड से एक एंड इसको मिलाया, दूसरा एंड इधर ले गया ले गया कि नहीं?
ले गए।
अब एक बार आपको ओपी को क्लॉकवाइज घुमाना है तो क्लॉकवाइज घुमाओगे कितना इधर आएगा एंगल?
Yes.
इधर एंगल कितना आएगा? ये एंगल कितना आएगा? सॉरी सॉरी ये एंगल कितना आएगा? 45 45 आपने क्लॉकवाइज घुमाया। अब एक बार एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है तो वो दूसरे, ये वाला थोड़ी है, ये तो ऐसे ही पैरेलल लाइन है, एक एक्स एक्सिस के पैरेलल ये लाइन है, ये कोई थोड़ी लाइन है।
तब भी फोर्टी फाइव।
दूसरा एंड वाला पॉइंट कौन सा है? ये वाला ग्रीन से चलो मैं ड्रॉ कर देता हूँ। अरे इन दोनों को
से ना आप दो कलर लेके यूज किया करो वरना आप समझाते कहीं और हो ना फिर पता नहीं लगता।
अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है बच्चे लोग, ठीक है, ये लो ग्रीन कलर से। ये वाला लाइन पी पॉइंट से एक एंड पॉइंट को, दूसरे एंड पॉइंट को कौन सा होगा? जाएँगे जाएँगे जाएँगे, जो इन्फिनाइट पे जाएगा।
Yes sir.
ठीक है, अब ये देखो यहाँ से घूमना स्टार्ट करेंगे तो ये 45 डिग्री, दूसरा एंटी क्लॉकवाइज में जाएँगे और जब टकराएँगे तो रुक जाएँगे, तो ये फाई टू होगा।
हम्म।
समझ में आया?
Yes sir.
तो ये देखो पूरा ये ये 90 डिग्री, तो ये इसके पैरेलल, तो ये भी 90, तो ये 45 आ जाता है। तो आपके लिए फाइव वन कितना आएगा? Five one forty five, sorry five one आपके पास 45, फाइव टू कितना आएगा? तो 360 माइनस फोर्टी five,
Minus forty five.
ठीक है, आप देख लो पूरा घूम जाते हैं, अगर 45 डिग्री और मिल जाता तो आप पूरा घूम जाते, तो ये हो जाएगा 360 डिग्री माइनस 45। ये बात समझ में आया? जिनको इसमें डिस्टर्बेंस दिक्कत आ रही है, इसको एक और तरीका आप याद करो कि जब हम आपको क्वेश्चंस देते थे कि एक रेगुलर आपके पास हेक्सागोन होता था और
Yes sir.
Yes sir.
यहाँ पे तीन जगह पे आपको दिया हमने, एक जगह चार्ज नहीं दिया, एक जगह चार्ज नहीं दिया, यहाँ छोड़ दिया। तो आपको बोलता था कि यहाँ पे फील्ड बताओ, तो आप क्या करते थे, कहते थे कि सर इस पॉइंट पे एक पॉजिटिव चार्ज रख दो जो कि सब सेम टाइप का होगा और सेम मैग्नीट्यूड का होगा। ठीक है, अब एक निगेटिव चार्ज इसी पॉइंट पे रख दो, इसी पॉइंट पे एक निगेटिव भी रख दो। तो देखो सर पॉजिटिव और निगेटिव मिलके ओवरऑल इसके इसके ऊपर, इस पॉइंट के ऊपर, इस वर्टिसेस के ऊपर चार्ज कितना है, जीरो ही है।
Neutral.
तो यानी मैं इसको कह सकता हूं कि जो हमारे वाला, जो पहले वाला सिस्टम है, जो कि ग्रीन वाला सिस्टम, आप ये वाला सिस्टम दिया था आपने, इसको स्टडी करने के लिए दिया था हमें, इसको स्टडी करने दिया था, यहाँ पे चार्ज नहीं रखा था, खाली स्पेस बना दिया था। ठीक है, ये रेगुलर हेक्सागोन होगा, ठीक है, ये रेगुलर हेक्सागोन होगा। ठीक है, इस पॉइंट, इसके जो सेंटर होता है ओ पे हम जब पूछते हैं ई के बारे में, फील्ड इंटेंसिटी के बारे में, तो यहाँ पे आपके पास इसको क्या करते थे, कहते थे यहाँ पे पॉजिटिव भी रख देते, निगेटिव भी रख देते। तो इसको आप क्या करते थे, कहते थे कि एक बार इसको दो सिस्टम में बांटते हैं, एक सिस्टम ऐसा बांटेंगे जिसके ऊपर पूरी तरह से सारे वर्टिसेस पे चार्ज रखा हुआ है, इसको हटा देते, प्लस यूनियन सेम सिस्टम, एक और सिस्टम ओवरलैप हो रहा है इसके टाइम पे, सेम टाइम पे, वो कैसा होगा बताओ, वो कुछ ऐसा होगा। देखो यहाँ पे नीचे मैं यहाँ ड्रॉ कर रहा हूँ, वो कुछ ऐसा होगा, सॉरी यहाँ पे vacant place, vacant place, vacant place, यहाँ वेकेंट प्लेस, यहाँ वेकेंट प्लेस, यहाँ पे सिर्फ सिर्फ निगेटिव चार्ज, यहाँ निगेटिव चार्ज और यहाँ vacant place, sorry vacant place, और यहाँ ऐसे। अब देखो दोनों को सिस्टम को मैं लेके उठा के एक साथ जोड़ देता हूं, तो क्या ये बन रहा है कि नहीं? यहाँ वेकेंट प्लेस पे क्या होगा, ग्रीन वाले आ जाएंगे, सारे पे वेकेंट प्लेस पे ग्रीन वाले आ जाएंगे, ग्रीन वाले यहाँ पे देखो ये ग्रीन और येलो मिलके क्या हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे। तो ये वाला सिस्टम बन जाएगा कि नहीं, दोनों के एडिशन से बन जाएगा कि नहीं? नहीं समझ में आया?
सर मुझे यही पता नहीं लगा होल कहाँ से क्रिएट हुए, फिर वो उधर क्यों जा रहे हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है ठीक है, कोई कोई बात नहीं, आपको मैं दिखा दे रहा हूँ बेटा, आपको मैं ये क्वेश्चन दिखा दे रहा हूँ। टाइम है ना सबके पास, कोई भागना तो नहीं चाहता है ना?
No sir.
ठीक है, चलिए आपके पास टाइम तो आपको मैं दिखा देता हूँ इलेक्ट्रोस्टैटिक के क्वेश्चंस में। बहुत अच्छा क्वेश्चन है और इन चीजों को।
दो मिनट दो मिनट बेटा। हाँ। ये देखो, ये वाला क्वेश्चन हमने किया था। ये देखो, ऐसे क्वेश्चंस यहाँ स्टार्ट हो गए थे। ये वाला आया था आपके ऊपर, यहाँ है क्वेश्चन, यहाँ है क्वेश्चन, ये रहा क्वेश्चन। देखो, आपको मैंने बोला कि five charges of equal charge plus Q are placed at the corner of a regular pentagon of side length. The, the force on plus Q, plus Q जो कि सेंटर पे रखा हुआ है, एट the centre is, तो यानी यहाँ पे सेंटर पे फील्ड के बारे में पूछ रहे हैं। क्यों? क्योंकि भैया सर जब ई आ जाएगा तो क्यू के साथ मल्टीप्लाई करके मैं इसको नहीं बता दूंगा क्या? इतना बेवकूफ हूं क्या? तो इसको मैंने कैसे किया, यहां पे अगर आ जाता तो यहां पे ई इसके कारण जीरो होता। रेगुलर पॉलीगॉन में अगर वर्टिसेस के ऊपर same type and same magnitude के चार्ज रखे हुए हो तो सेंटर पे जो फील्ड आती है वो होती है, उसका वैल्यू होता है जीरो, नेट फील्ड। ठीक है, क्योंकि देखिए ये पॉजिटिव चार्ज इस पॉइंट पे ओ पे क्या करेगा, फील्ड ऐसे बनाएगा, और यहाँ पे डी पे जो रहता वो ऐसे बनाता, वो एक दूसरे को कैंसिल आउट करके आ जाता है। ठीक है, ये पेंटागन नहीं है, हेक्सागोन है, लिख देना हेक्सागोन। ठीक है, तो यहाँ पे कैंसल आउट हो जाता है, सेम इसके साथ भी होता है और सेम इसके साथ भी होता है, लेकिन यहाँ पे एक गायब है, इस कारण से हमें दिक्कत आ रही है। अब हमारा हालत ऐसा है कि एक खाली हो जाता तो सर मजा आ जाता। तो मैंने बोला कि ये मजा के लिए फिर सर दिक्कत क्या होगी, सर सबका देखो सर ये निकालो, फिर एंगल निकालो इनके बीच में, इसको फिर रिजॉल्व करो सर एक डायरेक्शन एक्स और वाई मानते हुए, और फिर आंसर लाओ, बहुत गंदा लग रहा है सर। तो फिर तुमने बोला मुझे, तो फिर मैंने बोला कि चलो एक और उपाय सोचते हैं। कहते हैं इस जो आपने सिस्टम ऑफ चार्ज जो मिला है वो कुछ ऐसा हो, सिस्टम ऑफ चार्ज ऐसा हो कि आप इसके ऊपर यहाँ पे देखिए, यहाँ निगेटिव चार्ज है, ये वाला निगेटिव चार्ज है माइनस क्यू, ठीक है। यहाँ पे दो सिस्टम मैंने बनाया, ठीक है। अच्छा ये पहला वाला में, हाँ अभी पहले वाले के लिए प्लस क्यू मान लीजिए, ठीक है। यहाँ पे एक मिनट देखिए, हाँ यहाँ पे एक्चुअली यहाँ होगा, दिक्कत यहाँ पे जेई वाले में हट गया था। यहाँ पे भी चार्ज रखा हुआ है प्लस क्यू, ठीक है, और यहाँ पे माइनस क्यू रखा हुआ है, माइनस क्यू, देखो यहाँ माइनस क्यू रखा। अब मैं बोल रहा हूं इन दोनों सिस्टम को मैं ओवरलैप कर देता हूं, यहाँ पे प्लस क्यू रखा हुआ है, यहाँ पे minus Q, same D position पे ही हेक्सागोन के। जब मैं दोनों को ओवरलैप करूंगा तो बताओ ये वाले चार्जेस यहाँ पे तो कुछ नहीं रखे हुए, ए वर्टिसेस पे ये क्यू आएगा, ये आएगा, ये आएगा, सब पे आएगा।
यस सर।
यहाँ वाला जो डी पे आएगा वो एक यहाँ पे से क्यू आएगा और इसके कारण माइनस क्यू आएगा कि नहीं, तो ये दोनों तो वो वाला हमें पहला वाला सिस्टम मिल जाएगा, ये वाला सिस्टम मिल जाएगा, यही तो मिल जाएगा, यही तो हम चाह रहे हैं, यही तो हम चाह रहे हैं न्यूट्रल हो जाएगा।
तो वो न्यूट्रल हो जाएंगे।
तो ये वाला सिस्टम के कारण तो हमें यहाँ पे फील्ड निकालनी है ओ पे, या क्यू नॉट जो चार्ज रखा हुआ है ओ पे, वो फोर्स कितना एक्सपीरियंस करना है वो निकालना है। तो न्यूट्रल हो जाएगा, यानी दोनों को सुपर इंपोज करूं तो यानी अगर मैं बोलूं कि दोनों सिस्टम के अंदर अपना फील्ड निकाल लूं और उस फील्ड को अगर मैं ऐड कर दूं तो क्या वो वही उस सिस्टम के कारण, इन दोनों सुपर इंपोजिंग सिस्टम के कारण जो ई आएगा वही होगा कि नहीं वहां पे?
होगा सर।
समझ में आ रहा है? प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन, एक सिस्टम ऐसा है और एक सिस्टम ऐसा है, इन दोनों का सुपर इंपोज करके हमारे पास वो सिस्टम बन जाता है। तो इसके कारण जो फील्ड होगा यहाँ पे जीरो होगा कि नहीं, इसके पूरे के कारण, और इसके कारण सिर्फ एक ही फील्ड आएगा जो कि होगा निगेटिव चार्ज के कारण।
होगा।
अब आपके पास कैलकुलेशन इजी हो गया कि नहीं,
हो गया सर।
समझ में आया ये प्रिंसिपल? ये क्या किया मैंने, चार्ज को ऐसे दिखाने की कोशिश की। सेम चीज यहाँ पे कर सकता हूं मैं, बोलूं कि पूरा करंट ऐसे फ्लो कर रहा है इस पॉइंट तक, पी पॉइंट तक, उसने यहां तक दे रखा था, यहां तक दे रखा था, यहां तक दे रखा था, और ऐसे ये डी डिस्टेंस दे रखा था। तो मैंने बोला कि पूरा मैं मान लेता हूं जो करंट है ऐसे फ्लो कर रहा हो, साथ में इस पॉइंट के लिए, इस पॉइंट के लिए मैं उल्टा भी करंट बहा देता हूं। अब देखो ये ग्रीन और रेड वाला मिलेगा, रेड वाला ऊपर ऐसे करंट फ्लो करा रहा है, सेम मैग्नीट्यूड से ग्रीन वाला ऐसे हो रहा है, बात वही पड़ेगा कि नहीं कि ये वाला यही वायर के कारण है कि नहीं इस पी पे। अब देखो इसमें आसान क्या है, ये वायर पूरा सेमी सेमी इन्फिनाइट वाला केस बन जाता है पी पे, तो आपके पास सीधे फॉर्मूला क्या हो जाएगा, म्यू नॉट बाई इसका कितना आता है four pi
Yes sir, four pi I upon A.
I upon A into sine कितना आ जाएगा यहाँ पे, ये साइन बस हो गया है, बस इसके कारण आ गया, ठीक है।
Five one
यहाँ पे दूसरा क्या आ जाएगा, ये देखिए यहाँ पे आया इस कारण के, तो वाई के कारण पी पे कैसा आ रहा है आपके पास, तो क्रॉस में आ रहा है,
ninety.
मैग्नीट्यूड आपके पास mu naught by four pi I by A आ रहा है, डायरेक्शन क्रॉस आ रहा है पी पे, इस वायर के कारण आ रहा है कि नहीं?
आ रहा है।
सबको दिख रहा है? अब ये Green वाले वायर के कारण आप देखो बाहर की ओर आ रहा है कि नहीं?
Yes sir.
Yes sir.
तो यहाँ पे आपको डॉट आ जाएगा, तो यहाँ आ जाएगा आपके कारण। अब यहाँ पे लिख दीजिएगा, ये सेम केस हो गया, यहाँ पे भी फाइव वन, यहाँ पे जीरो हो जाएगा, यहाँ पे ये वाला आ जाएगा फाइव टू। तो यहाँ पे आप फिर डॉट वाले के लिए लिखिएगा, देखिए डॉट वाले के लिए यहाँ लिखिएगा, ये ग्रीन वायर वायर के लिए बनाइएगा, तो ग्रीन वायर के लिए एक फाइव वन आ जाएगा आपके लिए जीरो डिग्री, ठीक है, दिख रहा है, फाइव वन जीरो डिग्री आ जाएगा, तो mu naught by four pi I by वही distance A, sine five one zero है तो आपके पास जीरो आ जाएगा, फाइव टू इसका जो भी एंगल है तो फाइव टू आ जाएगा, साइन फाइव टू।
Yes sir.
और डायरेक्शन में इस बार उल्टा होगा तो इसको भी लिख सकते हैं माइनस टाइम क्रॉस लिख सकते हैं कि डॉट को मैं माइनस टाइम क्रॉस लिख सकता हूं कि नहीं?
Yes sir.
Yes sir.
आ जाएगा वही आंसर, वही आंसर आ जाएगा, दोनों तरीके से आ जाएगा। समझ में आ गया ऐसे क्वेश्चन? ये थोड़े अच्छे क्वेश्चंस गिने जाते हैं, जेईई मेंस में इस पे नजर बनी रहती है, ये देना चाहता हमेशा जेईई मेंस, ठीक है।
Yes sir.
Yes sir.
और प्रिंसिपल क्या अप्लाई कर रहे हैं भैया? एक वायर के कारण ही दो वायर है हमारे पास, सोर्स सिस्टम दो सोर्स वायर है, अब दोनों मिला के ओवरलैप करके अपना बी बना रहे हैं, तुम्हें क्या दिक्कत, कोई प्रॉब्लम है किसी को? प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन इसके अलाउ कर रहा है, तुम्हें क्या मतलब होना चाहिए? बस यही कहानी चलती है। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास आएगा और यही आंसर आ जाएगा हमारे पास। तो ये फॉर्मूला लगाएंगे आई बाई ए और यहाँ पे 365 आ जाएगा, यानी 350। अब यहाँ पे देखिए साइन 350 लगाते समय साइन 350 या इसको ऐसे लिखते हैं साइन 2 पाई माइनस थीटा को लिखते हैं माइनस साइन थीटा।
Yes sir.
तो यहाँ पे आपके पास जब साइन 315 लिखिएगा तो आपके पास आएगा 3 ये वाला माइनस साइन 45 डिग्री, तो माइनस साइन 45 डिग्री इसका आ जाता है, ठीक है,
Yes sir.
Yes sir.
तो आ जाएगा आपके पास, ठीक है। तो ये वाला आपके पास आ गया। और डी देखिए वही डिस्टेंस आपको निकालना रहता है, डी कैसे निक-, ये आपको पास ए कैसे निकाला, तो ये देखिए 45 डिग्री है जो कि हम लोगों ने देखा था, इसमें हम लोगों ने निकाल लिया था। ये सब ज्योमेट्री यहाँ पे आपके पास आएगी, ऐसी ज्योमेट्री आएगी, हार्ड वाले ज्योमेट्री नहीं रहेंगे। ये मत समझिए कि इसी के लिए आपको रेगुलर पॉलीगॉन पे ही दे रहे हैं, वही क्वेश्चन आएंगे।
इसके अलावा नहीं आएगा, ऐसा नहीं है कि आपको कुछ भी घुमा फिरा के दे देंगे, ठीक है। तो इसमें चीजों में ये रहिएगा, इसका प्रैक्टिस एक बार अच्छे से कर लीजिएगा। अब देखिए हमें आगे थोड़ा चल रहा है, ठीक है। अब मैग्नेटिक फील्ड, अब आपने जो वायर लिया था स्ट्रेट वायर, जैसे हमने पहले इलेक्ट्रोस्टैटिक में पढ़ा था, बहुत डिफरेंट डिफरेंट कॉन्फ़िगरेशन के कारण पढ़ा था, रिंग के कारण पढ़ा था, जो कि एक रिंग था जिसके ऊपर यूनिफॉर्म चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन था, एक्सियल पॉइंट पे हमने पढ़ा है इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में, फील्ड इंटेंसिटी के बारे में। अब यहाँ पे हमारे पास सर्कुलर वायर आता है, इसमें क्या है, इसमें सर्कुलर वायर शेप में है और करंट इस वायर के अलोंग फ्लो हो रहा है। तो अब यहाँ पे अगर मैं पूछूं कि मैग्नेटिक फील्ड अब ये आपने स्ट्रेट वायर के कारण निकालना चाहना है, ठीक है। अब लूप के कारण ऐसे सर्कुलर वायर, ये सॉरी स्ट्रेट वायर के कारण निकालना जाना है। सर्कुलर लूप के लिए आपको अगर मैं पूछूं तो पहला केस पहले मैं आपको कहां पूछूंगा, यहां सेंटर पे, सेंटर पे बताओ कितना आता है, ठीक है। तो अब हमारा दूसरा अप्रोच आ रहा है कि अब हम सोर्स चार्ज के कॉन्फ़िगरेशन को चेंज कर रहे हैं। अब क्या करने जा रहे हैं, सर्कुलर लूप लेने जा रहे हैं स्ट्रेट वायर की जगह, लेकिन again the cause is current carrying loop. समझ में आ गया? अब यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे ऐसा हमने करंट फ्लो करवाया, फिर क्या हुआ सर, तो यहाँ पे फील्ड लाइंस ऐसे बनते हैं। अगेन वही सेम काम रहता है कि हमने एक लूप को कैसे भेजा है, एक प्लेन को रीड करती है इस प्लेन पे, और इस प्लेन में क्या कर रहा है, लूप ऐसे आ रहा है, इधर से करंट आ रहा है और इधर जा रहा है, और लूप ऐसे कर, बन रहा है। इसके यहाँ पे क्या करते हैं हम, ये नेल्स फेंक देते हैं, वो आयरन स्प्रिंकल्स कर देते हैं आयरन पाउडर को, और फिर हल्का हल्का टैप करते हैं, तो ये फील्ड लाइंस के अराउंड क्या होने लगते हैं, अपने आप को रीअरेंज कर लेते हैं। तो हमारे पास कुछ ऐसा बनते हुए दिखता है, ये होता है फील्ड लाइंस। इसके कारण हमें पढ़ना है अभी सेंटर के कारण, और अगेन एक्सियल, ऐसे पॉइंट्स जो एक्सियल लाइन पे एग्जिस्ट करेंगे, इन्हीं दो पॉइंट के पे पढ़ना है हमें बी के बारे में कि ये wire, current carrying wire B कितना प्रोड्यूस करता है सेंटर पे, और कोई पॉइंट टी जो कि एक्सिस पे लाई करता है उस पे कितना प्रोड्यूस करता है, ये चीज देखिए, ठीक है। अभी के लिए मैं आपको बता दूं, प्रूफ पे हम नहीं जाते। अगर हम देखें बायोट सावर्ट लॉ क्या कहता है, Biot Savart law, what is dB, differential field that is equal to mu naught by four pi, जो कि हमने स्ट्रेट वायर के लिए भी वैसे निकाला है। इसकी फॉर्मूला यहीं से आती है, I D L cross R over R cube, यही फॉर्मूला से आता है। अब देखिए इसमें बेनिफिट क्या है, अगर हम ये एलिमेंट लेते हैं तो ये डीएल एलिमेंट इधर होगा कि नहीं होगा, tangent to this one, DL element.
होगा sir.
R कौन सा होगा, यहां से हम उस पॉइंट के बीच को ज्वाइन करते हैं, हाँ, तो ये हमेशा एक दूसरे के परपेंडिकुलर होगा कि नहीं, तो यहाँ पे डीएल क्रॉस आर कैसा होगा, डीएल आर लिख सकता हूं कि नहीं।
रेडियस होगा सर।
यस सर लिख सकते हैं।
एक आर एक आर कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा mu naught by four pi I dl by r square, simplify करके, ठीक है। अब यहाँ पे आपने डीबी प्रोड्यूस किया, ये किसके कारण? इस छोटे से एलिमेंट के कारण, करंट कैरिंग एलिमेंट के कारण। ऐसे ऐसे सारे एलिमेंट्स के कारण मैं देखूँ, क्या सारे केस में डी एल और आर वेक्टर जो है ये वाला सारे में 90 डिग्री है क्या?
Yes sir.
तो सारे में ये फॉर्मूला लग रहा है क्या?
Yes.
तो ये डीबी का क्या सब जगह यही वैल्यू आएगा क्या? डी एल क्रॉस आर, अगर मैं देखूँगा D L cross D L cross R, ठीक है, 90 डिग्री है, तो डीएल के तरफ इधर पहला डायरेक्शन देखो, ये ए वेक्टर की तरह काम कर रहा है कि नहीं?
Yes sir.
ए क्रॉस बी की तरह सोचो, तो ए की तरफ हाथ ले जाएँगे, डीएल की तरफ क्रॉस आर, आर का वेक्टर कहाँ से होता है? हमेशा याद रखिएगा इस वेक्टर का टेल कहाँ होगा, जिस एलिमेंट से हम निकाल रहे हैं, इस यहाँ टेल होगा, हेड यहाँ होगा, जहाँ पे हमें चाहिए, याद रखिएगा जहाँ हमें चाहिए उस पॉइंट पे पी पे इसका एरो का हेड आता है, ये आर वेक्टर हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हो डीएल क्रॉस आर सबका नीचे बन रहा है, सब पॉइंट पे, सब पॉइंट पे सबका लगेगा कि अलजेब्रिक सम हो जा रहा है, हो रहा है कि नहीं?
यस सर हो रहा है।
तो क्या मैं डीबी का इंटीग्रेशन ऐसे लिख सकता हूँ?
Yes sir.
तो यहाँ पे अगर इंटीग्रेट तो फोर फाइव बाहर आ जाएगा, आई भी बाहर आ जाएगा, वन बाई आर स्क्वायर आपके पास, हाँ आर भी आपके लिए कांस्टेंट है, हर जगह आर आपके लिए कांस्टेंट है।
लिख सकते हैं। Yes sir.
इस पॉइंट पे भी आर कांस्टेंट है, यहाँ पे भी आर कांस्टेंट है, यहाँ पे भी आर कांस्टेंट है, हर पॉइंट पे। तो यहाँ आर भी बाहर आ जाएगा, डीएल के टर्म्स में इंटीग्रेशन होगा, तो लीजिए आर स्क्वायर। और यहाँ डीएल का इंटीग्रेशन अगर करते जाइए, छोटे छोटे लेंथ को तो एल का वैल्यू क्या होता है?
तो एल आ जाएगा।
क्या टू पाई आर होता है क्या?
यस सर होता है।
तो यहाँ पे सिंप्लीफाई करते जाऊँ तो टू ये, तो mu naught by two I by R आता है क्या?
Yes.
ये क्या होगा सेंटर पे B due to the current carrying wire जो कि एक सर्कुलर इन शेप है।
Yes sir.
समझ में आया आपको?
Yes sir.
कुछ भी मैंने नहीं रटवाया। तो ये,
No sir.
No sir.
No sir.
तो ये चीजें देखो ऐसे छोटे छोटे एलिमेंट्स में बना के मैं कर देता हूँ। छोटे छोटे एलिमेंट्स देख रहे हो, सारे एलिमेंट्स के कारण इंटीग्रेट हो रहा है, क्योंकि प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन लग रहा है। ये छोटा सा एलिमेंट डीबी बना रहा है, फिर ये छोटा सा एलिमेंट डीबी बना रहा है, सबका वेक्टर एडिशन चाहिए हमें, ये कहता है।
यहाँ के केस में मैग्नेटिक फ़ील्ड में आपको हमेशा एक या तो डॉट आ रहा है या तो क्रॉस आ रहा है, इसी के टर्म्स में आ रहा है। सबसे बेनिफिट वाली बात। और वहाँ पे ई जब निकालते थे, याद है? ई जब निकालते थे तो वहाँ पे अलग कॉन्सेप्ट यूज़ करते थे। इस एलिमेंट के कारण जो ई आ रहा है, ये ऐसे ड्रॉ करते थे तो ये पॉजिटिव है तो यहाँ पे हमेशा इसके कारण डीई जो प्रोड्यूस होगा कुछ ऐसा होगा। और यहाँ इसके कारण ये प्रोड्यूस होगा। तो इसका एक सर्टेन कंपोनेंट एक दूसरे को कैंसिल आउट करता था। और एक कंपोनेंट हमेशा इधर बचते रहता था और सबका यही ऐड होते जाता था पेयर वाइज में। ये ऐसे करते थे तो ये ऐसा बनता था। पेयर वाइज में इधर वाले सारे कंपोनेंट कैंसिल आउट करते जाते थे, सीधे ये बचते जाता था। तो एक क्वेश्चन आपको इसमें मैंने करवाया भी था, इसमें याद हुआ कि नहीं? यहाँ पे देखिए, इस केस में ये वाला मूविंग चार्ज आ रही है मूविंग चार्ज मैग्नेटिज्म इलेक्ट्रोस्टैटिक एक क्वेश्चन ऐसे वाले करवाए भी थे। यहाँ स्लाइड शो क्यों नहीं चल रहा है भैया? स्लाइड शो चलाओ, चलाते हैं। ये वाले क्वेश्चन कहाँ गए भैया? ये वाले। ये देखिए, यहाँ पे थोड़ा अलग आता था कि हमारे यहाँ डीई आता था इस कारण से, यहाँ पे पूरे रिंग में कैंसल आउट हो जाता था। यहाँ पे बी यहाँ पे कितना आता था बीच में? सी पे इलेक्ट्रिक फ़ील्ड के कारण। इलेक्ट्रिक फ़ील्ड इंटेंसिटी कितनी आती थी? यहाँ पे सी पे। सर भूल गए सर। अरे बेटा एक और आइडिया आपको दिलाता हूँ। रेगुलर पॉलीगॉन के कारण कितना आता है सेंटर पे? ई। अगर उसके वर्टिसेस पे चार्ज रखे हुए हैं तो। इक्वल एंड सेम टाइप के कितना आएगा यहाँ पे ई इस पॉइंट पे? कितना आता है? अभी तो बताया था आपने। अरे बत...
म्यू नॉट अपॉन
अरे नहीं नहीं, ये चार्ज है चार्ज है क्यू चार्ज है क्यू चार्ज है क्यू चार्ज है क्यू चार्ज है। वर्टिसेस पे सेम मैग्नीट्यूड के और सेम टाइप के चार्ज रखे हुए हैं। सेंटर पे यहाँ पे इलेक्ट्रिक फ़ील्ड इंटेंसिटी कितना आता था?
ज़ीरो.
ज़ीरो आता था। अरे कोई कॉन्फिडेंस में बोला करो सब यार कॉन्फिडेंस में बोलो। अरे ज़्यादा से ज़्यादा क्या है कहेंगे सर, गलत है ना, यही बोलेंगे ना ज़्यादा से ज़्यादा। कॉन्फिडेंस तो बनाओ अपने आप को। आपने जो रिवाइज किया था उसको ऐसे कहो कि लेके आ रहा हूँ मैं। अभी यहीं से कॉन्फिडेंस मिलेगा तो फिर आप पेपर में वहाँ पे डरोगे नहीं।
Yes sir.
अरे ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, गलत बोल दिया सर, गलत बोल दिया, क्या होगा इससे? उसके बाद आप अपने घर में अपने घर। तो ये सब चीज़ क्या सोचना है कि हाँ अब देखो ये छोटे छोटे चार्ट, अब इनके देखो, अब मैं क्या करते जाता हूँ, इनके साइड्स बढ़ाते जाता हूँ। तो ये अगर साइड्स बढ़ाऊँगा तो देखो ये ऐसे ऐसे बनते जाएँगे बनते जाएँगे, ऐसे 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 साइड्स बढ़ते जा रहे हैं। क्या ये एक टाइम पे ऐसा लग रहा है कि सर्कल में कन्वर्ट हो रहा है कि अगर an infinite number of sides हो गए पॉलीगॉन के तो क्या वो सर्कल में बन जाएँगे कि नहीं? और क्या उस सर्कल के हर वे, हर पॉइंट पे, हर वर्टिसेस पे एक डीक्यू चार्ज रखा हुआ है कि नहीं सारे पे?
जो कि जिसको इंटीग्रेट करेंगे तो पूरा चार्ज क्यू होगा जिसके ऊपर।
Yes sir.
तो ये बताओ यहाँ पे सेंटर पे कितना होना चाहिए इस बेसिस पे? क्या वो मैं ज़ीरो होना चाहिए?
Zero.
क्योंकि वो भी रेगुलर Polygon का केस है, जिसके इसको सर्कल को क्या कहेंगे?
Yes sir.
Regular polygon with infinite number of sides. तो यहाँ ज़ीरो आता था। हाँ, मैग्नेटिक फील्ड में नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे कुछ केसेस जैसे हम लोग देखते थे सिमेट्री और ये चीजें होके यहाँ पे ये केसेस हम जैसे क्वेश्चंस में देखते थे कि यहाँ पे फील्ड प्रोड्यूस हो रहा है, तो फील्ड प्रोड्यूस कर रहा है तो यहाँ पे कोई भी एलिमेंट लेते देखते हैं कि एलिमेंट लिया है आपने, तो जैसे एक एलिमेंट लेते थे, अच्छा ये तो आ जाता था आपका इसके कारण, ये वाले के कारण, अच्छा इसका कारण ये फॉर्मूलाज में कहाँ रखा है मैंने, ये रखा है क्या? हाँ ये रखा है, ये रहा। अब इसके कारण जैसे मैं लेता था हर एलिमेंट प्रोड्यूस कर रहा है अपना ई, तो ई हमेशा ऐसे लिखते थे कि अगर मानते ये छोटा सा डी क्यू है तो यहाँ प्रोड्यूस करेगा ई, ये अपना डी थीटा अपने इसने सबटेंड कर रखा है एट थीटा पे, एट थीटा पे ये एंग इस एलिमेंट का एड्रेस है। कैसे एड्रेस में अगर इसको चिट्ठी भेजना है तो कहोगे कि थीटा एंगल चले जाना, उससे वो डी थीटा बनाते हुए हो, तो ये एलिमेंट का पहचान है। इस एलिमेंट एपी पे क्या प्रोड्यूस कर रहा है, एक फील्ड डी। अब इसको हम रिजॉल्व कर देते थे, इसका एक सेम वैल्यू वाला क्या होगा जो कि इसका मिरर इमेज होगा इस साइड में, ठीक है, और वो प्रोड्यूस करता है कैसा, वो प्रोड्यूस करता है इसके अपोजिट साइड में, ये वाला तो अपना आते जाएगा। हाँ अब ये उसके अपोजिट साइड में बनाएगा, दूसरे वाला का, दूसरे वाले का अपोजिट साइड में बनाएगा, और फिर क्या होगा, इसको रिजॉल्व करेंगे इधर की ओर और इधर की ओर, तो अल्टीमेटली हमारे पास एंगल जो आता है वो आता है एक अलोंग this axis. समझे कि नहीं? जैसे अगर मैं इस डीक्यू के बारे में बात करूं तो एक एंगल इधर से मैं अगर थीटा लेता हूं और वहां पे अगर मैं डी थीटा लेते हुए एक एलिमेंट लेता हूं, डी थीटा लेते हुए एलिमेंट लेता हूं, तो इसके अंदर चार्ज जो होगा वो डी क्यू होगा और इसका लेंथ DL होगा इस एलिमेंट का।
Yes sir.
अब ये जो प्रोड्यूस करेगा फील्ड वो ऐसा प्रोड्यूस करेगा कि नहीं,
यस सर करेगा।
और ये थीटा तो ये भी थीटा, ये थीटा तो ये भी थीटा, अरे ये छोटा सा एंगल डी थीटा होता है, ये छोटा सा एंगल, इसको एक लाइन की तरह ही समझो, ये ऐसे ही समझो एकदम दम चिपका हुआ लाइन, डी थीटा बहुत छोटा होता है।
Yes.
तो ये अगर थीटा है तो वर्टिकली अपोजिट एंगल इसके बीच में देखो, इन दोनों के बीच में, तो यहाँ से आपको रिजॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ पे आएगा डीई साइन थीटा इस डायरेक्शन में और डीई कॉस थीटा इधर वाले। फिर इस साइड के लिए देखते हैं डी देखो, अब यहाँ पे डीई के बारे में ज़्यादा नहीं सोचेंगे। क्यों? क्योंकि डीई बाई इस डीक्यू चार्ज के कारण आया है। तो इसके लिए डीक्यू भी सेम है। सोर्स चार्ज अगर लिखते हैं यहाँ पे K D Q by R square तो आर स्क्वायर इसके लिए आर भी सेम है और ये भी सेम है, यानी मैग्नीट्यूड दोनों में डीई ही आ रहा है। सेम मैग्नीट्यूड आ रहा है, बस ये बस इस तरफ़ प्रोड्यूस हुआ, ये इस तरफ़ प्रोड्यूस हुआ। तो यहाँ पे भी देखना, ये थीटा और ये भी थीटा हमें है। हमने भी तो ऐसे ही लिया है जानबूझ के कि एलिमेंट भी चुना है कि इधर से जो थीटा है, वो इधर से भी थीटा हमने उसको चुना है। तो ये थीटा तो ये वाला भी थीटा भैया, ये एंगल और ये एंगल के बीच में तो ये थीटा। तो यहाँ पे देखिए डीई साइन थीटा इसके कारण आएगा, ये वाले के कारण डीई साइन थीटा, ये दोनों जुड़ते जाएँगे, ये टू ई हो जाए। और ये देखिए डी कॉस थीटा इधर से भी डी कॉस थीटा एक दूसरे के अपोजिट है, कैंसिल आउट होते जाएँगे। ठीक है तो ये सारे इलेक्ट्रिक फ़ील्ड में थोड़ा प्रॉब्लम होता था, मैग्नेटिक फ़ील्ड में ये सब नहीं है। मैग्नेटिक फ़ील्ड में या तो अंदर आ रहा है या तो बाहर आ रहा है, अंदर आ रहा है या तो बाहर आ रहा है, बस सिंपल सा केस बन जाता है। ठीक है, ये चीज़ छोटे छोटे
Yes sir.
Yes sir.
Derivations होते हैं, डेरिवेशंस को बस तरीके होते हैं। फिजिक्स में जितना आप पढ़ते जाओगे ना, सबको ऐसा लगेगा सेम चीज़ तो पढ़ा रहे हो सर, क्या ऐसे कर रहे हो जो आप बोल रहे हो, बस यही चीजें रहती है। ठीक है, <clears throat> यहाँ से हमने कर लिया। तो ये फॉर्मूला बस आपको याद रखना है। ठीक है, ये वाला फॉर्मूला हमने लास्ट में ड्राइव करके ये सब चीजें लेके आए हैं, ड्राइव करके और ये चीज लेके आए। हाँ ठीक है, अब एक चीज और बताते हैं। तो यहाँ पे आपके पास सेंटर पे बी जो आ रहा है वो जीरो नहीं आ रहा है। हाँ ई जीरो आता है अगर uniformly charge distributed over a ring, तो सेंटर पे ई जीरो आता है। लेकिन अगर एक करंट कैरिंग वायर है, सर्कुलर वायर है, तो उस कारण से एक सेंटर पे एक बी प्रोड्यूस करता है, वो नॉन जीरो होता है। ये चीज सबको समझ में आ गया। उसका मैग्नीट्यूड क्या होता है, mu naught by two I by R. और आर क्या है इस बार, ये रेडियस ऑफ this ring.
Yes sir.
ठीक है बच्चों,
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, तो ये चीजें हम आ गए।
Yes sir.
और डायरेक्शन अब इसका कैसे देखें, तो भाई इसमें डायरेक्शन इस बार ऐसे करेंगे कि इस बार आप क्या करते थे, थंब को ले जाते थे और वायर के डायरेक्शन में रखते थे। इस बार मैं उल्टा काम करने के लिए कहूँगा कि फिंगर को आपको करंट के डायरेक्शन में लेके जाना है। इस वायर को, इस वायर से जैसे फ्लो हो रहा है आई, तो आपको फिंगर को वैसे लेके जाना है। तो थंब का जो डायरेक्शन होगा, थंब का जो डायरेक्शन होगा वो क्या करेगा, फील्ड को बताएगा। तो बताइए इस केस में थंब का डायरेक्शन क्या बता रहा है, क्या ये क्रॉस बता रहा है कि नहीं, क्या आप ऐसा लग रहा है कि नहीं कि तीर में अंदर जा रहा है, थंब मेरा अंदर जा रहा है, सबको लग रहा है?
Yes sir. Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, और ये फॉर्मूला, ये मैग्नीट्यूड आएगा और ये इसका डायरेक्शन आएगा। ठीक है, ये चीज चलते जाएगा। फिर उसके बाद पूछ रहा है सेमी के कारण, सेमी बताओ, इस केस में देखो, इस केस में मैं बोलता हूँ, इस केस में आप प्रोपोर्शनलिटी वाला चीज लगा सकते हो। प्रोपोर्शनलिटी से कैसे सर? सर सारे डीबी सब सेम प्रोड्यूस कर रहे थे ना, डायरेक्शन भी सेम था, सब कुछ मैग्नीट्यूड भी सेम था। तो ये पूरा मिलके अगर प्रोड्यूस करता है ये जो कि आप बोल रहे हो mu naught by two I by R, तो ये आधा कितना प्रोड्यूस करेगा?
हाफ करेगा।
हाफ करेगा। लेकिन हाफ हम ऐसे लिखेंगे नहीं, क्यों? क्योंकि तुम्हें तंग करने का मन है, हमें हमें तुम्हें तंग करने का मन है। है सर ये क्या है? अरे जेनरिक बना रहा हूं मैं, और जेनरिक बना रहा हूं। अभी तो हाफ आया, क्वार्टर आ गया तो, तो हाँ, तो यहाँ मैं बोलूंगा जो एंगल बना रहा है, सबटेन कर रहा है ये arc theta, theta by two pi लिखेंगे उसके लिए।
तो वन फोर्थ करेंगे।
अगर ये थीटा टू पाई हो जाएगा तो ये फुल फ्रैक्शन देगा, वन हो जाएगा। अगर थीटा पाई होगा यानी सेमी सर्कुलर हो जाएगा, थीटा उसके लिए पाई हो जाएगा, तो ये हो जाएगा हाफ। ठीक है, समझ में आ गया?
आ गया सर।
ठीक है, तो इस चीज को जेनरिक बना के हमने काम कर दिया। अब इसके कारण जो आएगा और ये थीटा के कारण जो आएगा, समझ गए आप केस को बहुत सिंपल मैंने समझा दिया, तो ये आंसर आ जाएगा। ये क्या लिख रखा है भाई, ये कौन सा लिख रखा है? ये टू होता है यहाँ पे। बताओ अब किसके लिए क्या क्या होगा? ये बताओ Circular Loop के लिए क्या होगा?
थीटा टू पाई हो जाएगा। पूरा पूरा उसमें mu naught upon two pi I upon A first वाले में, और सेकंड वाले में
ये इन लोगों ने क्या कर रखा है इन लोगों अच्छा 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 अच्छा, इन लोगों ने सही लिखा है यार, इन लोगों ने सही लिखा है। देखो इन लोगों ने क्या किया ना, यहाँ पे हम लोगों ने क्या लिखा था ना, हम लोग के जैसा ही काम करना सही रहेगा। म्यू नॉट सीधे याद रखना, बी पे अगर पूरा सर्कल देता है तो mu naught by two I by R देता है सर, ये बात हमें मालूम है। और यहाँ पे लिख देना थीटा बाई टू पाई, तो इन्होंने ना टू पाई को इधर लेके रखा, रख के लिखा हुआ ये चीज, समझ रहे हो, ये इसके साथ ऐसे रख के रखा हुआ।
yes sir.
तो हम लोग ऐसे सोचेंगे कि पूरा सर्कल ऐसे प्रोड्यूस करता है तो थीटा बाई टू पाई, यानी जितना एंगल होगा ये थीटा सबटेन हो रहा है सेंटर पे, थीटा बाई टू पाई, ठीक है। तो यहाँ पे अगर थीटा अगर टू पाई आ जाएगा तो ये पूरा ऐसे ही प्रोड्यूस होगा, that is full fraction of this one, mu naught by. अगर थीटा अगर हाफ सेमी सर्कल हो जाएगा तो थीटा आपके लिए पाई हो जाएगा, यानी half of this one, half of this one which is mu naught by four by I by A.
Yes sir.
बस ऐसे ही सोचते जाना। क्वार्टर वन बाई फोर, क्योंकि थीटा बाई टू पाई क्या है उसके लिए, थीटा आपके लिए क्वार्टर में क्या होता है ninety degree, pi by two,
Yes sir.
Pi by four, sorry one by four.
ठीक है, तो वही आपके लिए आंसर आते जाएगा। अब चलिए ये क्वेश्चन कीजिए, अब ये क्वेश्चन कीजिए, सिंपल है, डरिएगा मत, ठीक है। आपको मैं एक छोटे छोटे हिंट दे देता हूँ, इसको आप पूरे सर शेप को देख के डर गए होंगे, तो आप क्या कीजिए, छोटे छोटे ऐसे पोर्शंस में बांटिए जो कि आपको करते करते क्वेश्चन समझ में आ जाता है कि कहाँ से कैसे बांटे। कहने के लिए तो मैं बांटने के लिए ऐसे भी बांट सकता हूँ, ये एक पोर्शन ले लिया, ये एक पोर्शन ले लिया, क्यों इसको पूरा एक पोर्शन लूं, ये आपको समझ में आ जाएगा। करोगे क्वेश्चन, इसको एक पोर्शन लूं और इसको एक और इसको एक, वो आप करते करते समझ में आएगा, ठीक है ना। आपको अभी समझ में भी आ रहा है क्यों मैं ऐसे कर रहा हूं, आ रहा है ना सबको, सबको आ रहा है ना।
Yes sir.
Yes sir.
और एक चीज वायर, एक दूसरी बात, अगर वायर, अगर फाइनाइट लेंथ का वायर भी है तो अगर पॉइंट ऐसे पड़ जाए जो कि इसके एक्सिस पे पड़ता है, अलोंग द वायर है, तो यहाँ पी पे Magnetic Field इसके कारण क्या आता है, जीरो। अब क्वेश्चन कीजिए, आपको दिया मैं तीन चार मिनट और मैं चाहता हूं सब ट्राई करें, गलत हो सही हो जो हो, अपना कॉन्फिडेंस रेज करो यार, बस करो। मैं लाइट ऑफ कैमरा ऑफ सब, मतलब मैं बैठ के देख रहा हूँ, भागेगा कोई नहीं, पकड़ के ले आऊंगा घर से, याद रखना, और बैठा दूंगा ऐसे बात, कहूंगा कि पढ़ना तो है पढ़ना है, ठीक है। तो अभी करो और आराम से मैं टाइम दे रहा हूँ, कोई बात नहीं करूंगा, करो पूरा कोशिश। बहुत सही बेटे, आपके एक बच्चे ने आंसर निकाल दिया, शशि बेटा ने, साक्षी बेटा है, सॉरी, ठीक है कोई बात नहीं, सब लोग निकालेंगे। साक्षी बेटा अभी ऐसा नहीं बोल रहा मैं सही है गलत है,
Yes sir.
ठीक है, सब देखेंगे अभी, लेकिन सब ट्राई करो।
चलो अवनीश बेटा ने भी ए मारा सब ए मार रहे हैं। मैं अपना मारता हूँ, कौन मुझे मारना चाहिए? मैं तो मारूँगा अक्कर बक्कर बम्बे बो अस्सी नब्बे पूरे सौ। मेरा तो डी आंसर आ रहा है भैया, मैं तो ऐसे ही मार के आता हूँ। है तुम लोग मत मार लेना ऐसे, सर हमारे मारते हैं ऐसे ही क्वेश्चन ऑप्शन ऐसे ही मारते हैं, उनको फिजिक्स आता ही
कोई नहीं सर, बोल देंगे ऐसा सर, अक्कड़ बक्कड़ करके कर रहे थे।
हाँ हाँ सर बहुत उनको फिजिक्स आता ही नहीं, मैंने ही बताया ए ऑप्शन। चलो जल्दी करते हैं, आई मजाक कर रहा हूँ, कोई सीरियसली मत ले लेना बच्चे लोग, थोड़ा फन होते हुए क्लास में होता है।
हाँ जी।
Yes sir.
Sir अगर सभी ने ट्राई कर लिया तो आप इसका सॉल्यूशन बता दो।
अरे बच्चे मैं देखो, मैं सबके लिए मैं दे रहा हूँ टाइम, मैं नहीं चाहता हूँ ना कि उन सब देखो यस सर मूड ऑफ है थोड़ा, हाँ ए आंसर है, ठीक है विनायक बेटा कोई बात नहीं, तुम भी बच्चे हो, मूड कभी कभी इंसान का अच्छा बुरा होता है, ठीक है कोई बात नहीं, करते हैं हम लोग, करेंगे सब लोग। और देखो मैंने स्पेस इसलिए दिया ना बच्चों, क्योंकि मैंने ऑनलाइन में बहुत सारा जब हम काम करते हैं ना बाईजूस में, तो हमें एक फीडबैक मिलता है वहाँ से। बच्चे कहते हैं कि सर आके पढ़ा के चले जाते हैं अपना, हमें नहीं होता है क्वेश्चन, हमें नहीं समझ में आ रहा है, तो उसमें क्या होता है एक्टिव पार्टिसिपेशन नहीं होता है। आप पढ़ लोगे क्या, आपको पढ़ा दूँ मैं Magnetic Field और बिना हाथ घुमाए और ये सब चीज नचाए बिना कर दूँ, हो पाएगा फील्ड? नहीं हो पाएगा। तो इसी के लिए सबको ट्राई करने का मौका इसलिए देता हूँ क्योंकि तुम लोग एक्टिव क्लास बनाओ उसको, मैं सिर्फ बता नहीं रहा हूं, आप भी मुझे बता रहे हो, ठीक है। तो चलते हैं देखते हैं इसकी ओर क्या होगा इसके कारण बी पे Magnetic Field. तो आप बोलोगे कि sir let suppose the field produced by this line semi circle of radius R one, a semi circle of radius R two, और ये वायर स्ट्रेट वायर जिसको बोलते हैं ए बी और इसको बोलते हैं सी डी, इन कारण के कारण जो बी आ रहा है वो नेट है।
और ये क्या होगा? इसके कारण तो ये वन मानते हैं, इसको टू मानते हैं, इसको थ्री मानते हैं, इसको फोर मानते हैं। ठीक है? तो B one plus B two plus B three होगा कि नहीं? और बी फोर भी होगा हाँ होगा कि नहीं? अब वन के कारण देखते हैं।
होगा।
वन एक वायर है, ठीक है, सेमी सर, सेमी सर्कल है, ठीक है, क्या फॉर्मूला मुझे आना चाहिए? Mu naught by two I by R, जो कि आर टू है, इंटू थीटा कितना है, मतलब वो हाफ कर लो, सेमी सर्कुलर। ये समझ में आ गया? अब डायरेक्शन बता दे इसके लिए, कैसे डायरेक्शन बताएँगे? फिंगर्स को कर्ल करेंगे करंट की डायरेक्शन। उस वायर, सर्कुलर वायर है ना हमारे पास, सर्कुलर वायर के लिए आप फिंगर्स को ऐसे लोगे और फिंगर के टिप्स कैसे ऐसे चलेंगे, देख रहे हो ऐसे चल रहे हैं करंट के डायरेक्शन में। तो बताओ मेरा थंब किधर आ रहा है, आउट ऑफ द प्लेन आ रहा है कि नहीं, ऐसा आ रहा है कि नहीं मेरी तरफ?
आ रहा है।
तो क्या क्या होना चाहिए, डॉट या क्रॉस?
Dot.
डॉट।
Dot.
कॉन्फिडेंस के साथ।
सर डॉट।
हम्म बिंदु, हाँ बिंदु।
बिंदु।
अब बताओ ये इसके कारण, ए बी के कारण जो बी टू होगा
Cross.
कितना होगा? ये पॉइंट पी पॉइंट देखो इसी के लाइन पे तो पड़ रहा है, ये पॉइंट, ये पॉइंट पी, ये ओ लाइन है, इसी लाइन पे तो पड़ रहा है। डायमीटर ही, डायमीटर का एक सेक्शन ही तो है ये देखो, ये एक रेडियस का सेक्शन ही तो है यहाँ पे। अगर मैं एक रेडियस ऐसे ड्रॉ करूं यहाँ पे तो उसका एक सेक्शन ही तो है। तो ये एक लाइन पे ही पड़ रहा है कि नहीं, इसी लाइन पे पड़ रहा है कि नहीं, ए लाइन पे ही तो ओ पॉइंट पड़ रहा है। तो इस केस में बी टू कितना होगा बता, जीरो होगा कि नहीं, होगा कि नहीं?
Yes sir.
होगा सर।
ठीक है, थ्री के कारण बताओ क्या होगा? Mu naught by two I, current तो सेम फ्लो हो रहा है, ठीक है, बाई आर वन हाफ, क्योंकि सेमी सर्कल है। अब डायरेक्शन बताओ, direction cross cross.
Cross.
B four के कारण क्या होगा बताओ?
Zero.
जीरो। बहुत सही बेटा। अब क्या हो गया, बी नेट हमारे पास आ गया। अब ये देखिए आपके पास डॉट है, क्रॉस है, ठीक है। आपको जो एक और चीज मैं बताता हूँ यहाँ पे, mu naught by four I बाहर कॉमन ले लिया आपने, ले लिया वन बाई आर टू, ठीक है, डॉट ले लिया, ठीक है, इसको डॉट माना, इसको क्या लिख दोगे, आर वन वाले को क्रॉस है तो माइनस डॉट लिख दोगे कि नहीं,
Yes sir.
Yes.
तो माइनस आर वन डॉट को बाहर ले लेना, तो वो डायरेक्शन है एक प्रकार से।
अब क्रॉस में रखना है, मान लेते हैं कि क्रॉस में होता तो। ठीक है, आंसर कोई आ रहा है कि नहीं अभी तक?
ए.
ए आ रहा है,
Yes sir.
है डॉट है कि क्रॉस है वहां पे?
Cross है।
क्रॉस है वहाँ।
हाँ तो फिर अच्छा, इसमें ये भी नहीं बताया ना, अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है, ये भी चीज है। <clears throat> अब देखो दूसरी बात, हम हो सकता है कि डॉट से आंसर नहीं है, अब क्रॉस में लेते हैं, तो यहाँ डॉट को आप क्या लिख सकते हो, माइनस क्रॉस लिख सकते हो कि नहीं,
Yes sir.
और ये माइनस अंदर ले लो। कोई ऐसा एग्जाम्पल आ रहा है कि नहीं, कोई ऐसा मैच कर रहा है?
No sir.
हैं?
No sir.
ये वाला नहीं मैच कर रहा है क्या तुमको? One by R one positive है, one by R one minus one by R two. अरे देखो सिंपल से देखो, इधर है, देखो इसमें पूरा समझ में आएगा। ये आपके पास आया, ठीक है, आप चारों के कारण निकालोगे, ठीक है, चारों के कारण आपने निकाला वन टू थ्री फोर माना आपने, सब कुछ मान लिया, ठीक है। अब देखो वन के कारण आपने जो निकाला है वो आया है क्रॉस, ठीक है, वन के कारण आपका आया है क्रॉस, कोई दिक्कत? बी टू के कारण आया है डॉट, इसमें कोई दिक्कत? टू ये माना है इसको, इसमें कोई किसी को दिक्कत नहीं ना? B three B four
No sir.
Sir.
zero, अब ये सारा जोड़ा उन्होंने, ठीक है, बी सब कुछ जोड़ा। अब आप देखो यहाँ पे क्या हो रहा है कि आप इन चीजों को दोनों फॉर्मेट में लिख सकते हो, समथिंग इनटू डॉट भी लिख सकते हो, समथिंग इनटू क्रॉस भी लिख सकते हो। क्यों? क्योंकि जहां पे डॉट आएगा, इसको अगर क्रॉस में कन्वर्ट करना है तो आप सीधे लिख दोगे माइनस, जैसे ये डॉट, इसको डॉट है तो डॉट क्या होगा, माइनस टाइम क्रॉस। तो इसको तुरंत रिप्लेस कर सकते हो कि नहीं, ये वाले डॉट को माइनस टाइम क्रॉस से, ठीक है। हालांकि यहाँ लॉजिक, Logic क्या दिया जा रहा है, देखिए आर वन छोटा है, आर वन छोटा है तो इसके कारण बी जो होगा वो बड़ा होगा।
Yes sir.
आर वन छोटा है आपके पास तो म्यू नॉट बाई आपके पास आता है फोर आई बाई are, यही फॉर्मूला होता है सर्कुलर के कारण। अब आर आप जब वन के केस में ले रहे हैं, ये वन के केस में तो आर वन आ रहा है, तो आर वन छोटा किसके कंपेयर में, are to के।
R two.
तो आर, आर वन मतलब यहाँ पे नीचे में आर में अगर मैं सबसे छोटा वैल्यू लेता हूं तो ये सबसे बड़ा वाला आएगा। तो यहां से जो हमारे पास आ रहा है इसके कारण वन के कारण आ रहा है, वो बड़ा वाला आ रहा है, ठीक है। तो बड़ा वाले के कारण बड़े वाले में से माइनस छोटा वाला होगा। लेकिन अगर आप चाहो तो इसको आंसर डॉट में भी रख सकते हो। समझ में आ रहा है? वहां पे आईआईटी क्या गेम खेलेगा,
Yes sir.
Yes sir.
समझ में आया? तो इसका आंसर क्या आ रहा है, बी आ रहा है।
B.
ठीक है, आपने निकाला, आप चाहो तो इसको डॉट में भी रख सकते हो।
Yes sir.
और देखो ये चतुराई का केस में बताता हूँ, यहाँ पे देखो बाई टू कर दिया गया है, टू कर दिया गया है, जानबूझ के डॉट वाले में ऐसा नहीं लिखा क्योंकि इसका आंसर एक इधर भी हो जाता है, एक इधर भी बन सकता था। क्योंकि अगर मैं ये आपने जो पहला वाला आंसर निकाला इसी को क्या रीराइट कर सकता हूँ, mu naught by I one upon four one by R one minus one by R two, इसको डॉट क्रॉस को मैंने लिख दिया माइनस टाइम डॉट, और ये माइनस क्या कर दिया, इसको अंदर में अब्सॉर्ब करवा दिया, इधर ले आके। इस माइनस को भैया यहाँ लिख दो A minus A times B लिखो, this is also equal to A times minus B लिखो, बात बराबर। तो इस माइनस वाले को ए के साथ अटैच कर दिया, सेम मल्टीप्लीकेशन है तो कर सकते हैं, इसको इधर भेज दिया और इसके अंदर इसको अब्सॉर्ब करवा दिया, ठीक है। तो ये माइनस वाला साइन जाके अंदर में अब्सॉर्ब हो गया, तो अंदर में अब्सॉर्ब हुआ तो ये इसको क्या हो जाएगा, ये ए माइनस बी लिखा हुआ था, अगर इसको माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा बी माइनस ए बन जाएगा कि नहीं।
Yes sir.
तो यहाँ पे ये अगर आ जाएगा तो यहाँ पे ये माइनस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो ये वाला केसेस में देखिए डॉट वाले में जानबूझ के टू दे दिया गया है कि आपको ब्लॉक कर दिया जाए कि ये समझ जाइए कि अगर वहां पे ऐसा दे देता तो वो भी आंसर हो सकता था। ये अपने आप अंदर में सिंप्लीफाइड हो जाता भैया कि वन बाई आर वन बड़ा होगा, वन बाई आर वन, जैसे अगर आप आर वन को लेते हैं दो मीटर और इधर लेते हैं पांच मीटर, are to को लेते हैं पांच, तो आप बताइए वन बाई आर वन आपके पास वन बाई टू होगा, ये माइनस में और ये पॉजिटिव है प्लस वन बाई फाइव, अब ये ऑटोमेटिकली निगेटिव नंबर आएगा। बात वही रहेगी, समझ रहे हैं, बात वही रहेगी, फील्ड उधर ही बनेगा, इसी के कारण ही बनेगा, इसी के कारण ही यही डोमिनेट करेगा, लेकिन लिखने का तरीका कुछ भी हो सकता है। अंदर में आप जब इसको वैल्यू रखिएगा तो अपने आप वही आ जाएगा। समझ में आ रहा है? आपने इसके डॉट लिया, डॉट किसके, कौन डॉट डोमिनेट कर रहा है, ये वाला, ये वाला डोमिनेट कर रहा है, तो इसके सेंस में लिखिएगा तो यहाँ पे निगेटिव रहेगा, ये वैल्यू निगेटिव रहेगी, तो अल्टीमेटली इसके डायरेक्शन में ले आएगी जो कि क्रॉस में आ जाएगी। समझ में आया? वैल्यू वही रहती है, मीनिंग हम लिख, लिखने का ढंग अलग कर दिया।
Okay sir.
सब सबको समझ में आ गया?
Yes sir.
Yes sir.
अब ये वाला क्वेश्चन कीजिए। मेरा भी यार रॉन्ग हो गया था यार, मैंने डी मारा था, ये मार्क्स चले गए। और यहाँ से आप देख सकते हैं कि एग्जामिनेशन में आए तो कितना आप कैसे कर रहे हैं, स्कोर कर रहे हैं, कितना कर रहे हैं, खुद से अचानक से आ रहा है तो ठीक है। और उससे ज्यादा सबसे ज्यादा कॉन्फिडेंस लाइए अपने अंदर, बोलिए यहाँ पे, गलत बोलिएगा तो मैं समझा दूंगा ना आपको।
इसके लिए भी दो तीन मिनट ट्राई कीजिए और भागिएगा मत प्लीज, भागिएगा तो फिर उसके बाद फिर फायदा नहीं होता। क्वेश्चंस ट्राई करते रहिए। देखिए मैं टाइम दे रहा हूं इसलिए क्योंकि आप सब हाथ अपना घुमाइए और देखिए आपके सिस्टम से वही आ रहा है कि नहीं आंसर, क्योंकि उस एग्जामिनेशन हॉल में आपको ही हाथ घुमाना है। ए आंसर साक्षी बेटा ने दिया, ठीक है, चलो देखते हैं। और मैं तो मारूंगा, मैं तो आज गाना वाला गाता हूँ। मैं तो रास्ते से जा रहा था, मैं तो भेलपूरी खा रहा था, मेरा रास्ते से जा रहा था, भेलपूरी खा रहा था। बी मेरा आंसर है, मैंने ऐसे मारा। देखते हैं कौन सही होगा। वाह, पल्लवी बेटा ने भी आंसर दिया है, ए बोल रही है। सब लोग, तुम लोग ग्रुप बना लेते हो मेरे अगेंस्ट, हैं, सब ए, ए पे जाओगे आप। बहुत अच्छी बात है बेटा, आप ट्राई कर रहे हो, सारे लोग ट्राई कीजिए।
डिम्पल बेटा ने बोला डी आ रहा है सर, डी आ रहा है। चलिए एक हाँ, डिम्पल बेटा ने थोड़ा डी दा, मेरा बी है और सबका ए है, है सब और डी है। चलो सी बेचारा रह गया, ठीक है। किसी के साथ सी के साथ सहानुभूति है तो सी के साथ भी जा सकते हैं। अरे सर मैं ऐसे नहीं जाता हूँ, कैलकुलेट किया मैंने। चलो ठीक है, मैं भी कैलकुलेट करता हूँ। ठीक वही बात, ये वायर के कारण हम पढ़े ही नहीं है, ऐसा कोई शेप के कारण पढ़ा है क्या? नहीं पढ़ा है। तो तीन को टुकड़े में बांटेंगे, सिंपल सी बात है। तो पहला ये देखिए ओ है, और ये क्या एक डायमेट्रिकल लाइन है, ये क्या, ये डायमेट्रिकल लाइन पड़ता है क्या ये? तो डायमेट्रिकल लाइन अगर ये जो वायर है जो ए और इधर इन्फिनाइट तक गया हुआ है, तो ए टू इन्फिनाइट एक वायर गया हुआ है, क्या उसके लिए ओ पॉइंट उसी लाइन पे पड़ेगा क्या? क्योंकि ये देखिए सर्कल है और सर्कल यहाँ से टर्न हुआ है, सेमी सर्कल बनाते हुए, ठीक है, सेमी सर्कल बनाते हुए टर्न हुआ है यहाँ से, पूरा एक सर्कल ने किया है इस रेडियस के साथ पूरा 180 डिग्री बनाया है। तो ये वाला जो लाइन है यहाँ से, ये क्या है, एक डायमीटर है यहाँ से, और इस वाले पोर्शन पे पूरा वायर रख दिया गया है। तो ये वाला पॉइंट ओ जो है इस वायर के लिए, इस वायर के लाइन पे पड़ रहा है, पड़ रहा है कि नहीं? ओ पॉइंट ये वाला ए टू इन्फिनाइट जो जा रहा है वायर, उसके लाइन पे ही पड़ रहा है कि नहीं?
Yes sir.
अरे देखो क्या होता है बेटा, आप देखो एक सिंपल सी बात देखो होता कैसे है, आपको मैं समझ में आ गया दिक्कत क्या है। ये डीएल लेंथ लोगे, डीएल लेंथ, इसमें करंट I बह रहा है। आपने क्या बोला बायोट सावर्ट लॉ से कि मैं हमेशा के लिए प्रण लेती हूँ कि डीबी को ऐसा प्रोड्यूस करूँगी कि जो होगा ये वेक्टर इक्वेशन है वो ऐसा होगा, होगा कि नहीं? ये मैग्नीट्यूड है, ये होगा कि नहीं? अब बताइए ये डीएल वेक्टर का डायरेक्शन इधर है, कोई दिक्कत वायर के अलोंग? Are का डायरेक्शन किधर लीजिएगा? क्या मैं बोलूं आर का डायरेक्शन मैंने बोला था कि उस एलिमेंट के ऊपर टेल आएगा और जहाँ निकाल रहे हैं उस पॉइंट पे हेड आएगा, तो क्या मैं इसको बोल सकता हूं, इसको मैं ग्रीन कलर से अगर दिखाता हूँ तो क्या ये पॉइंट इस एलिमेंट के लिए ये आर है, ये आर है, ये ग्रीन वाला है आर, इस एलिमेंट के ऊपर ये पड़ेगा। अरे यार इसमें थोड़ा इसको कलर देना पड़ेगा। ये देखो, ये आर है कि नहीं? इस एलिमेंट के अप्रोच से देखिए, डीएल अप्रोच, इस डीएल से एक छोटा सा एलिमेंट डीएल कितना प्रोड्यूस कर रहा है यहाँ पे, ओ पे बी, डीबी। तो ये डीएल, ये आर है कि नहीं? इस एलिमेंट के कारण, ये वाला एलिमेंट के कारण इस पॉइंट पे मुझे निकालना है, तो ये आर है कि नहीं? ये वाला, ये आर है कि नहीं, जिसका टेल कहाँ पड़ेगा? एलिमेंट पे, और जहाँ निकालना है उसको हेड रखेंगे। यही काम तो सर्कल में भी किया था, यहाँ पे डीएल इधर होता था, ये आर होता था वेक्टर, तो आर वेक्टर यही होगा ना। आर वेक्टर और डीएल वेक्टर के बीच में क्रॉस प्रोडक्ट है। बताइए क्रॉस प्रोडक्ट कितना होगा जब दोनों का एक दूसरे के साथ एंगल 180 है तो?
Zero.
Zero. तो यानी यहाँ पे ये एलिमेंट बी यहाँ प्रोड्यूस कर ही नहीं पा रहा, डी भी प्रोड्यूस कर ही नहीं पा रहा। ये एलिमेंट ये भी प्रोड्यूस कर पाएगा क्या? क्योंकि इसके लिए भी आर ऐसा होगा, होगा कि नहीं? जिस पॉइंट पे निकालना है और जहाँ से जिस एलिमेंट से निकाल रहे हैं, तो इस एलिमेंट के लिए जब मैं लिख रहा हूँ आर वेक्टर, तो ये आर वेक्टर ये होगा और डीएल वेक्टर क्या होगा, इधर की ओर होगा कि नहीं? क्या यहाँ पे भी एंगल वही जीरो बन रहा है कि नहीं? यानी हर छोटा सा element D DL element actually यहाँ पे बी पे कोई कंट्रीब्यूशन नहीं कर पा रहा है, यानी इस पूरे वायर के कारण कोई बी पे Magnetic Field का कंट्रीब्यूशन नहीं हो पा रहा है।
Yes.
ठीक है, समझ में आया?
Yes.
सबको
Yes
Yes.
समझ में आया? अब ये बताइए, अब इसके यानी इसके कारण जीरो आ गया, इसके कारण जीरो आ गया, इसके कारण ए और इन्फिनाइट के कारण जीरो।
Yes.
दूसरा बताइए, इसको बी एट ओ लिखूं, नेट है, this is equal to B one, इसको वन मानते हैं, इसको टू मानते हैं, इसको थ्री मानते हैं। वन के कारण कितना आ रहा है? जीरो। टू के कारण कितना आ रहा है देखते हैं, थ्री के कारण देखते हैं। वन के कारण जीरो आया, इसमें कोई दिक्कत नहीं। टू के कारण, अब इस टू बताइए, टू के कारण कितना आएगा? सेमी इन्फिनाइट है तो, सॉरी सेमी सेमी सर्कुलर है, सेमी सर्कुलर है तो mu naught by two I by इसका रेडियस कितना है ए, और हाफ है, सेमी है तो इसी के लिए ठीक है।
A.
और अब डायरेक्शन बताइए कैसे आएगा?
Yes sir. Cross.
Cross. सबको समझ में आ रहा है? बी थ्री के कारण बताइए, ये थ्री वाले के कारण, तो ये क्या सेमी इन्फिनाइट वाला केस नहीं हो गया? क्या सेमी इन्फिनाइट वाला जहाँ पे ये केस हो गया कि नहीं? और यहाँ पे देखिए ये पॉइंट और ये पॉइंट परपेंडिकुलर है आपस में, तो इस केस में इस पॉइंट पे जब निकालना रहता है तो क्या करते हैं बताइए? यहाँ पे हम स्ट्रेट वायर में थंब के अलोंग करंट के डायरेक्शन को रखते हैं, रखते हैं कि नहीं? और बी पे फील्ड कैसे प्रोड्यूस होता है?
बताओ कैसा हो रहा होगा?
डॉट.
नहीं, देखो करंट किधर जा रहा है? ऊपर, मतलब करंट इससे इधर जा रहा है, तो इसमें कैसे रखते हैं? थंब रूल लगाइए। थंब को कहाँ रखते हैं इस बार? करंट के डायरेक्शन की तरफ। बच्चे, हाँ नहीं, यहाँ क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज नहीं आएगा।
Anti clockwise.
डॉट देखिए यहाँ पे एक चीज मैं फिर से दिखाता हूँ, इसमें आपको दिक्कत आ रही है तो एक सेकेंड, यहाँ फाइनाइट वायर, हाँ यहाँ आया, यहाँ आया, यहाँ देखिए, यहाँ देखिए, देखिए हाथ का देखिएगा डायरेक्शन कैसे आ रहा है। अच्छा चलने दीजिए पूरे चीज को। ये देखिए आप थंब को कैसे रख रहे हो, जो करंट का डायरेक्शन है। स्ट्रेट वायर में मैंने क्या बोला, थंब को रखना है, थंब को रखना है। सर्कुलर वायर में मैंने बोला फिंगर को रखना है करंट के अलावा, समझ रहे हो? यहाँ पे आपको थंब, थंब को रखना है वायर के अलोंग करंट जहाँ बह रहा है। तो यहाँ पे आपके फिंगर्स जो आएँगे, देखिए इस कारण से, इसके कारण मैंने आपको बोला अगर ये पॉइंट्स जो हैं इसी प्लेन में है, इस, इसके प्लेन में, किसके, इस वायर के लेंथ के, तो इसके तरफ दो तरफ बनेंगे डायरेक्शन, इसके हर पॉइंट एक तरफ वाला इधर पॉइंट बनेगा और एक तरफ वाला इधर पॉइंट बनेगा। इधर की ओर कौन सा डायरेक्शन आएगा, तो आप बोलोगे कि सर ये देखिए मैंने लिया, अब आप मैं ऐसे देखो, इसको ऐसे समझो, ये प्लेन है, इस प्लेन में आपके पास ट्रायंगल रखे हुए, तीन ऐसे ट्रायंगुलर रखे, ठीक है ऐसे। अब यहाँ पे इसके लिए आप इस वायर के लिए, इस वायर के लिए अगर ये वायर है ऐसा, तो वायर का डायरेक्शन मान लो कि करंट ऐसे फ्लो हो रहा है, करंट ऐसे फ्लो हो रहा है, तो आपको थंब कैसे रखोगे इधर, और ये चीज जैसे टर्न करके ला रहे हो, जैसे टर्न करके ला रहे हो, देखो ऐसे प्लेन को कैसे मार रहे हो, टक ऐसे मार रहे हो ना, टक मार रहे हो, तो आपके फिंगर कैसे, ये टिप कैसे बाहर निकल रहे हैं, इस प्लेन से बाहर निकल रहे हैं कि नहीं आपके, ये ऐसे दिख रहा है कि नहीं आपको, ऐसे टक जब मारूँगा, जब यहाँ पे आपको टक मार रहा हूँ, जब आपको टक मार रहा हूँ तो देखो ऐसा लग रहा है कि नहीं, ऐसे बाहर आ रहे हैं प्लेन से, प्लेन से बाहर आ रहे हैं, समझ में आ रहा है?
Yes, sir.
तो उस कारण से वैसे देखिए, वैसे देखिए उस वायर के कारण, चलिए वहाँ पे, वहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत आएगा तो मैं जान रहा हूँ, धीरे धीरे आ जाएगा, आसान हो जाएगा, ठीक है, धीरे धीरे होगा।
अच्छा ये हाँ ये रहा। ठीक है, अब थ्री के कारण देखिए। हम क्या रहा हूँ, आपने करंट के वो वायर को रखा है ऐसे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ऐसे जा रहा है, टक मार रहा है कि नहीं, इस प्लेन ओ पे ऐसे लग रहा है कि नहीं, ओ पे ऐसे मार रहा है, तो ये प्लेन के अंदर जा रहा है कि नहीं, प्लेन के अंदर जा रहा है कि नहीं। आप ऐसे हाथ ले जाइएगा थंब को, तो आपके फिंगर्स ऐसे जाएँगे टक मारते हुए, तो ऐसे लग रहा है कि आपके टिप जो है ये अंदर जा रहे हैं। तो अंदर जा रहे हैं तो यहाँ क्या आएगा, क्रॉस। जब ये बाहर आएँगे, ये टिप बाहर आएँगे तो क्या होगा, डॉट। समझ में आ रहा है?
Yes sir.
तो अब बताइए थर्ड के कारण क्या होगा, ये थर्ड के कारण क्या होगा? इधर है ऐसे जा रहा है, ओ पे ऐसे टक मार रहा है, अंदर क्यों मार रहा है, प्लेन के अंदर में घुसने की कोशिश कर रहा है। जिस प्लेन में क्वेश्चन रखा हुआ है उस प्लेन में से देखिए क्वेश्चन अंदर मार रहा है, मार रहा है कि नहीं? सिर्फ इस पोर्शन के कारण देख रहे हैं आप, इस पोर्शन के कारण, अभी सिर्फ इस पोर्शन के कारण देख रहे हैं। तो ये पॉइंट पे अगर आपके पास ऐसा क्वेश्चन सिर्फ सेपरेट क्वेश्चन आ जाए कि इस पॉइंट पी पे बताइए करंट ऐसे जा रहा है, तो आप बताइए कैसे बताइएगा, पी पे क्या बताइएगा, डॉट या क्रॉस? डॉट या क्रॉस बताइए, Cross बताइएगा।
Cross.
इस पॉइंट अगर पी पॉइंट यहाँ है तो यहाँ बताइए डॉट या क्रॉस, यहाँ क्रॉस सही है, यहाँ बताइए, यहाँ डॉट या क्रॉस, इस पॉइंट को इस साइड में अगर पॉइंट ले रहे हैं तो, तो देखिए Dot आएगा।
Dot.
क्यों? क्योंकि वायर को ऐसे रखा, अब देखिए हाथ ऐसे घुमा के ला रहे हो तो लग रहा है कि नहीं उस पॉइंट पी से इस यहाँ पे इस पॉइंट पे इसको पी डैश बोल देते हैं, ठीक है। पी डैश पे आपको लग रहा है कि नहीं आपके फिंगर्स उस प्लेन को, जिस प्लेन में ये क्वेश्चन रखा हुआ उस प्लेन को ऐसे फाड़ के निकलने की कोशिश कर रहे हैं, तो आपको ऐसा लगेगा कि डॉट आ रहा है, यानी आपके टिप्स ऐसे दिखेंगे तीर की नोक की तरह, टिप्स ऐसे आते हुए आपकी तरफ, तो डॉट मार देंगे।
Yes, sir.
तो यहाँ पे आपके लिए इस पॉइंट पे, ओ पॉइंट पे क्या आएगा, क्रॉस आएगा, ठीक है। और कितना होगा, कितना होगा याद है, mu naught by four pi I by R. R कितना separation between them, distance between this point and this wire, that is A. और कैसा होगा इस बार, यहाँ पे आएगा क्रॉस में, तो अब कोई दिक्कत नहीं है, दोनों क्रॉस में है, सीधे आंसर आप लिख सकते हो कि नहीं। तो आंसर आपके पास क्या आ जाना चाहिए, mu naught by four I by A, यही आ रहा है, और plus mu naught by four pi I by A. क्या आपके पास आ जाएगा mu naught by four A I, common ले लीजिए, one plus one by pi cross में, ये आंसर आना चाहिए कि तो क्या आंसर आपको एक्चुअली में सी आना चाहिए कि नहीं?
Yes, sir.
देखते हैं भैया, सी आएगा क्या?
देखा, सी आ गया। समझ में आया? देखो फिर से आप देखो, <coughs> सब फिर से देखो जो जो देखना है। पहले इसको माना, क्या क्या माना, किस किस सेगमेंट में माना, वन इसको माना यहां तक, ठीक है, ये वाला पोर्शन थे ऐसे वाला, इसको वन माना, ठीक है, ये पूरा वाले को, इधर वाले को सेमी सर्कुलर बना हुआ है टू माना, इसको फिर ऐसे वायर गया हुआ है, ठीक है। अब ओ पॉइंट पे, ये ओ पॉइंट क्या है, इसी के ऊपर, इस वायर के ऊपर लाई कर रहा है, ठीक है, ये ओ पॉइंट, तो इस कारण से फील्ड नहीं आई, ठीक है। दूसरी जो फील्ड आएगी, देखिए वन के कारण क्या आ रही है, वन के कारण आ रही है सेमी इन्फिनाइट वाला, mu naught by four pi I by A. दूसरी के कारण आ रही है आपको mu naught, mu naught by two I by A into half. ये बात समझ में आ गया, दोनों क्रॉस में है, यही दोनों ऐड होंगे और यही आंसर देंगे। बाकी वाले थर्ड वाला जो होगा, ये वाला टर्म, इसके कारण जीरो है। समझ में आ गया सबको? समझ में आ गया?
Yes, sir.
Yes.
किसी को कंफ्यूजन यहाँ पे तक? चलिए इसके यहीं तक क्लास रखते क्योंकि सब आ, बहुत टाइम भी हो गया आप लोग के लिए, तो <coughs> यहाँ तक किसी को कंफ्यूजन बता दो।
No, sir.
देखो मैं, देखो बेटा, मैं आपको थोड़ा सा आउट ऑफ कंफर्ट निकालता हूँ, ठीक है, चाहता हूँ कि आप क्वेश्चन करो, ठीक है, क्योंकि इसमें आपका बेनिफिट हो, ठीक है, इसी के लिए थोड़ा सा हार्ड लगेगा, कभी लगेगा कि बहुत, जैसा आप बच्चे ने बोल दिया कि आज सर मूड खराब है तो खराब है तो है, इसमें सारे बच्चे, कोई इंसान भी होता है यार, कोई इंसान के बारे में ऐसे सोच सकते हैं कि मूड नहीं है पढ़ने, लेकिन हमारा अप्रोच क्या होना चाहिए कि जिस दिन मूड अच्छा हो उस दिन कोशिश करते रहे ज्यादा से ज्यादा, जितना प्रैक्टिस खुद करेंगे खुद करेंगे, टीचर मैं तो यहाँ पे कर दूंगा क्रॉस डॉट ये सब चीज, आपको करना है। तो आप आज से पीवाईक्यू करना स्टार्ट कीजिए इसके ऊपर। अब मैग्नेटिज्म में अच्छा खासा आपने कर लिया है, फोर्स के बारे में पढ़ लिया है, करंट कैरिंग वायर के कारण पढ़ लिया है, जो चार्जेस के ऊपर होता है, करंट कैरिंग वायर के ऊपर होता है, फोर्सेस यूनिफॉर्म फील्ड में, यूनिफॉर्म Magnetic Field में। उसके अलावा आपके पास कुछ इलेक्ट्रिक फील्ड कभी मिक्सअप हो जाए तो वो चार्ज पार्टिकल, क्योंकि ई कैपिटल ई यानी इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण भी प्रोड्यूस फोर्स एक्सपीरियंस करता है, that is Q times E, right, वो भी एक्सपीरियंस करता है। तो ऐसा भी केस देखा है कि मूविंग चार्ज ई के फील्ड में भी है और साथ में बी के फील्ड में, और बहुत सारे ऐसे केसेस देखे जहां हेलिकल सर्कुलर पाथ बनते हैं, ये होता है वो होता है, उसका रेडियस नापा, ये नापा, वो नापा। साइक्लोट्रॉन उसका एग्जाम्पल एक बना जहां पे हमने देखा कि वर्क कभी भी बी करता नहीं है, वो चीजों को डिफ्लेक्ट करके घुमाते जाता है। यहाँ वर्क क्यू इंटू we कौन करता है, ये फील्ड करता है, इलेक्ट्रिक फील्ड, जो हमेशा क्या करता है, ऑसिलेटर के साथ अपना डायरेक्शन चेंज करते रहता है। तो ये सब चीजें सब देखिए साइक्लोट्रॉन के। फिर हमने बी कैसे प्रोड्यूस हो रहा है, किसी पॉइंट पे, किसी certain configuration of current carrying wire उसके कारण देखा। कौन कौन से सर्टेन कॉन्फ़िगरेशंस है, जैसे फाइनाइट लेंथ के स्ट्रेट वायर सर्कुलर वायर और साथ में सर्कुलर वायर का कुछ आर्क वाला सेक्शंस भी देख लें। अब हम जाएँगे कुछ क्वेश्चंस और जाएँगे डीपली जब ये कॉइल जो हो N number of turns contain करता हो और फिर ये एक सोलोनॉइड में कन्वर्ट हो जाएगा तो कैसा हो तो ये सारे आगे क्वेश्चंस होते जाएँगे और अब लगभग लगभग खत्म पे आ गए। समझ रहे हो आप? तो प्रैक्टिस इंपॉर्टेंट है, करना स्टार्ट कर ठीक है बेटा?
Yes sir.
ठीक है, किसी को कोई डाउट और कुछ भी प्रॉब्लम? ऐसा है।
No sir.
No, sir.
और सब प्रैक्टिस करना आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है? चलो आज के लिए यही एंड करते हैं, बाद में मिलते हैं। गुड नाइट बेटा।
Good night, sir.
Good night.